नमस्ते दोस्तों, हिंदी साहित्य की सर्वश्रेष्ठ कहानियों के चैनल में आपका स्वागत है। Aaj Suniye सुप्रसिद्ध एवं वरिष्ठ लेखिका उर्मिला शिरीष जी की लिखी हुई कहानी, उसका अपना रास्ता। उर्मिला शिरीष जी की कहानियों में अपने आसपास के परिवेश, समाज, पर्यावरण तथा सरोकारों की तस्वीर प्रस्तुत होते हुए जीवन के बिंब सघनता के साथ उभर कर आते हैं। तो प्रस्तुत है उनकी एक लंबी कहानी, उसका अपना रास्ता। तो तुम फैशन शो में भाग लोगी? हाँ, क्यों? कोई ऐतराज़? और ऐतराज़ भी क्यों? पापा से पूछा, परमिशन ली? ली मतलब? इतनी सी बात के लिए परमिशन लूं? मेरी अपनी कोई हैसियत है या नहीं? मेरी इच्छा भी तो मायने रखती है। मैं कोई शहर से बाहर तो जा नहीं रही हूँ जो पूछूं। आपने ही उनको सर पर खुदा की जगह बैठा रखा है बात बात में पूछ कर। फिर भी बाहर से लोग तो आ रहे हैं, तो इसमें पापा कहाँ से आ गए? इतनी सी बात के लिए क्या पूछना बताना, उन्हें तो सरप्राइज ही देंगे। पढ़ाई पर कितना असर पड़ेगा जानती हो? पढ़ लूँगी, पूरा साल रखा है। उसने अपनी देह को लंबे शीशे में निहारते हुए पोज बनाया, अंगड़ाई लेकर देह को लचकाया, फिर कैटवॉक करते हुए बोली, और अब आ रही हैं हुस्न की मलिका, चांदनी बिखेरती हुई कंटेस्टेंट न टिक टिक ठक ठक। पूरा चक्कर फिर काल्पनिक ऑडियंस के सामने मुस्कान बिखेर कर, पलकें झपका कर उसने मुस्कान की चांदनी बिखेर दी। तेज संगीत पर तीन round. Good evening ladies and. कैसा रहा? जोर का ठहाका लगा कर वो बोली, अच्छा बताओ, ये रंग कैसा लग रहा है? लाइट में इसका शेड ठीक पड़ेगा चेहरे पर या नहीं? मेरी वॉक इम्प्रूव हुई या नहीं? उसने बालों की लटों को हेयर पिन से दबाते हुए पूछा। ठीक ठाक है, पर सोच लो, वो दुनिया हमारे इस घर के संस्कारों की दुनिया से एकदम अलग है। वहाँ तरह तरह के लोग आते हैं, फब्तियाँ कसते हैं, सीटियाँ बजाते हैं। कॉलेज की बात अलग होती है। कॉलेज के लिए परमिशन मिल गई तो तुम स्वतंत्र हो गई। पूरे दो महीने बर्बाद कर डाले तुमने। कितने फ़ोन आते हैं तुम्हारे नाम के। कुछ लोग तो पीछा करते हुए यहाँ तक आ जाते हैं, घंटों खड़े रहते हैं उस छोर के मकान पर। याद है वर्मा अंकल ने पापा से शिकायत की थी? अनुदी लगातार बोले जा रही थीं, उनका चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था। वर्मा अंकल कौन होते हैं शिकायत करने वाले? मिडिल क्लास मेंटेलिटी में जीने वाले वर्मा अंकल और ये कस्बाई छाप लड़के। आने दो दीवानों को, देखें तो इन्हें भी जब अति हो जाएगी तो इनका सिर होगा और मेरा जूता। अरे अनुदी, डरना क्या, वे अपनी लड़की को छुपा कर रख लें, उसे ना देख लें ये लड़के।
जिससे हम जूते लेते हैं वो भी तो पाँव पकड़ कर बैठ जाता है। हाय, आपके पाँव तो दुनिया के सबसे खूबसूरत पाँव हैं। अब उनका क्या करें, पिटाई? नहीं ना, ऐसे लोगों की परवाह ही नहीं करनी चाहिए। नो अनुदी, टेंशन मत लो, प्लीज़ आप भी ज़रा बोल्ड बनो। कहकर उसने अनुदी का गाल खींच दिया। फिर अपनी भौहों को तराशा, पलकों की मालिश की। जिम से आने के बाद लगातार रिहर्सल करने के कारण थकान उतर आई थी चंदन से चेहरे पर, सो ठंडे पानी के छींटे मारे। टाइट जीन्स पहनने के लिए अपनी लंबी सुडौल पतली टांगों को फैलाकर बैठ गई। देखो अनुदी, नाभि के नीचे जीन्स पहनूं तो? देखो वृंदा, हमारे जीवन के लक्ष्य तो पढ़ाई, मेरिट और अच्छी सर्विस करना है। फिर पापा का जो नज़रिया है उसमें ये बातें, ये काम फिट नहीं बैठता। जब तुम शाम को लेट आती हो तो पापा पच्चीस बार पूछते हैं। मेरा मन नहीं लगता, टेंशन के मारे मेरी तो पढ़ाई नहीं हो पाती। आखिर कब तक चलेगा ये सब? अनुदी ने उसके बालों को समेटते हुए कहा। पापा पापा, हर वक्त पापा, हर बात में पापा। पापा के नाम का भूत छा गया है आपके ऊपर तो। उन्हें ये बुरा लगेगा, वो बुरा लगेगा, इसी भय ने कुछ करने दिया आपको? नहीं ना? मैंने कह दिया ना कि मुझे किसी सही बात में पापा का भय नहीं है। कहकर उसने अपना बैग बंद किया, पीछे कंधों पर टांगा और स्कार्फ बांधकर लहराती बलखाती सीढ़ियाँ उतर गई। खट खट पेंसिल हील बोल रही थी। क्षण भर रुककर नीचे से ही उसने बाय कहा, अपनी गोरी गुलाबी उंगलियों को लहराकर, और फिर उतनी ही तेजी के साथ वापस ऊपर आई और अनुदी के गले में हाथ डालकर गाल चूमकर चली गई। टेंशन मत करना समझी, अपना मन जो कहता है वो भी तो करना चाहिए। मन, उसने अपनी छाती के बीच उंगली रखकर कहा, एक इतनी सी जिंदगी मिलती है, उसी में इतने बंधन। कहकर वो फिर तितली की तरह उड़कर नीचे जा पहुंची। भय, लिहाज, पापा का आतंक, इसके लिए कोई मायने नहीं रखता। और एक मैं हूँ कि पापा जोर से बोल दें तो रूह कांपने लगती है, तुरंत आंसू टपकने लगते हैं। ऐसा क्यों है? क्यों मैंने स्वयं को इतना दबा लिया है? हर बात में पीछे हटती गई। खोखले आदर्शों का चिथड़ा चिपकाए हुए सिर्फ एक छाया मात्र बनकर रह गई। क्या स्वतंत्र पहचान है मेरी? जबकि वृंदा स्कूल के दिनों से ही स्वयं को, स्वयं के व्यक्तित्व को और देह को लेकर सजग थी। वो उसकी लचीली, कमनीय, चुंबकीय, आकर्षक तथा तरंगित भाषा को समझने लगी थी। राह चलते लोगों, सहपाठियों तथा परिचितों की लालायित व प्रशंसा भरी निगाहें उसे एहसास करवाती थीं कि वो क्या है।
कितनी विशिष्ट है, किन मायनों में अनूठी है। सुंदर लंबी छरहरी देह जो आज के समाज की, बाजार की सबसे बेशकीमती अमानत है। लंबाई भी ऐसी कि आंखें ना हटें और उस पर मांसलता का ऐसा लब्बो लुआब, ऐसा कटाव भराव, कमर में पड़ी गहराई और वहीं से शनै शनै चौड़ी होती वक्षावली, ऐसा यौवन उसने फिल्मों की नायिकाओं में देखा था। एक बार क्लास टीचर ने उसे टोक दिया था कि तुम समीज नहीं ब्रा पहन कर आया करो। गोल गोल कंधे, लंबी गोल तराशी हुई गर्दन, हल्के से बाहर निकले दांत और जब वो हंसती तो उसकी आंखें मुंद जाती, गालों में डिम्पल चमकने लगते, हल्के घुंघराले बालों का रंग भी कुदरत ने सुनहरा कर दिया था। नितंबों की गोलाई जीन्स में ज़्यादा उभर कर दिखती थी, पंजों की गुलाबी चमक, तरह तरह के उपटनों और तेलों से घंटों मालिश करके वो स्वयं को तरोताज़ा रखती थी। घर के हर शीशे पर तो केवल होंठ ही चिपके थे। गोल गोल घुमाकर उसने बोलने की विशेष स्टाइल अपना ली थी। उसकी आदर्श उसकी टीचर नहीं थी, माँ भी नहीं थी, इंदिरा गांधी या मदर टेरेसा नहीं थी, बल्कि दुनिया की टॉप मॉडल्स, हॉलीवुड बॉलीवुड की अभिनेत्रियां ही उसकी आदर्श थीं। किसी की आंखें, किसी की नाक, किसी के बाल, किसी का फिगर। उसने इंडिया टुडे में किसी विशेषज्ञ की राय पढ़ी थी कि किसी लड़की का कद लंबा भर हो, बाकी काम तो प्लास्टिक सर्जन तथा अन्य विशेषज्ञ कर देते हैं। उसके पास कद तो है ही, रंग, दांत, बाल और आकर्षक फिगर भी ईश्वर की तरफ से मिला हुआ है। वो चिढ़ने लगती है कि अनुदी पता नहीं किस दुनिया में जीती हैं और किन बातों को लेकर भयभीत रहती हैं। कितनी तरह के संदेह उन्हें घेरे रहते हैं, देखे अनदेखे बंधन उनकी चेतना को पकड़े रहते हैं। ऊर्ध्वमुखी चेतना को अधोमुखी कैसे बनाया जा सकता है, ये कोई अनुदी से पूछे। पीएमटी में अपीयर होना, डॉक्टर बनना उसका पहला सपना था, अब भी है, पर अदिति गोवित्रीकर ने डॉक्टरी पेशा छोड़कर क्यों मॉडलिंग का रास्ता चुना? मिसेज वर्ल्ड बनी या नहीं? कैसे समझाए वो अनुदी को कि प्राइमरी हेल्थ सेंटर पर धूल धुआं खाकर गांव के मैले कुचैले काले पीले लोगों के बीच रहकर वो इलाज नहीं कर सकती। पापा की आदर्श बेटी तो वही होगी जो पापा के पुश्तैनी गांव में जाकर प्रैक्टिस या नौकरी करे। ओ नो, नेवर। इन दो सपनों के अलावा क्या कोई तीसरा सपना पापा तथा अनुदी का नहीं हो सकता? इतनी बड़ी दुनिया, ये ब्रह्मांड, इसका खूबसूरत रूप, ये सौंदर्य दग्ध जीवन। आह अनुदी, पहचानो इसको, जियो इसको, महसूस करो। अनुदी को लगता है कि वृंदा अस्थिर विचारों वाली इम्पल्सिव लड़की है। हाँ, एक ही लकीर पर चलने वाले बाद में पछता सकते हैं, पर कुछ इसलिए न किया जाए कि क्योंकि पछताना पड़ेगा।
सपनों को जन्म देकर उनको बड़े करने में बुराई क्या है? इसीलिए इन दिनों वृंदा की टेबल पर, पलंग पर कोर्स की किताबों की जगह कॉस्मेटिक्स, फैशन डिज़ाइनिंग, फिल्मी पत्रिकाएं और सादा ड्रेस की जगह लेटेस्ट मॉडल की पहनी हुई ड्रेसेस होती हैं। तू कितनी सुंदर है, माधुरी जैसी, नहीं सोनाली बेंद्रे जैसी, नहीं नहीं टाइटैनिक नायिका केट विंसेंट जैसी। तेरे लिए यहाँ इस शहर में कोई स्कोप नहीं है, बर्बाद कर देगी अपनी सुंदरता और बुद्धि। उसके साथी लड़के लड़कियां उसे आसमान पर बैठा देते। उसके मन को भी वही बातें भाती थीं। मिस यूनिवर्स, मिस वर्ल्ड तथा मिस एशिया पैसिफिक में चुनी जाने वाली लड़कियों की जीवन शैली का बारीकी से अध्ययन करती। उनके बारे में सोचना ही उसके सपनों का मुख्य लक्ष्य था। शहर में होने वाली फैशन प्रतियोगिताओं में भाग लेना उसकी पहली प्राथमिकता बन गई थी। लहंगा, जीन्स, टॉप, साड़ियाँ, मेकअप का सामान कहाँ से आएगा, यही चिंता प्रमुख थी। जितना जेब खर्च वृंदा को मिलता था उतने में तो एक हर्बल लिपस्टिक तक नहीं आती थी। कितनी महंगी आती हैं ये सारी चीज़ें। पापा की कमाई से इतना खर्च करोगी, वो भी फैशन शो के लिए, तो कैसे काम चलेगा? नहीं वृंदा, नहीं। उनके ऊपर हम सबकी जिम्मेदारी है। उन्होंने हमें अपना लड़का माना है और सारा जीवन हम सबको कुछ ना कुछ बनाने की उम्मीद में लगाया है। हमारी पढ़ाई से उनको ऊर्जा मिलती है। अनुदी गुरु गंभीर अंदाज से उसे समझा रही थीं। लगता है अनुदी नहीं पापा बोल रहे हैं। मैं कुछ नहीं भूली, मैं पार्टिसिपेट तो करूँगी, ये मौका बार बार नहीं आएगा। तमाम मॉडल एजेंसीज आ रही हैं, उनमें से किसी एक को भी मैं पसंद आ गई तो सोचो मेरी हैसियत क्या से क्या हो जाएगी। वो अपनी उमंगों की तरंगों में बहने लगी। हमारे सपनों के संसार की गहराई हमारे मन में उठते घने विचारों के घनत्व को ही प्रदर्शित करते हैं। वैसे भी बरेली जैसे कस्बाई नुमा शहर से सौंदर्य से भरा मन फैशन शो में जाकर ही रमता है। हर कस्बे में प्रतियोगिताएं होने लगी हैं और लोगों को भी भरपूर आनंद प्राप्त होता है। वृंदा ने भी अपनी सहेलियों की बहनों और भाभियों से अपने लिए आवश्यक सामान और कपड़ों की व्यवस्था कर ली। मांगे हुए कपड़े पहनोगी, पापा देखेंगे तो कितना नाराज होंगे। अनुदी ने कपड़ों तथा कॉस्मेटिक्स का ढेर वितृष्णा से देखते हुए कहा। वे घर में भी किसी से कुछ नहीं मांगती। उन्हें पता चलेगा तब ना, आप या मम्मी बता दें तो अलग बात है। आखिर आप उनकी आज्ञाकारी पुत्री और वो आज्ञाकारी पत्नी जो हैं। पति से असत्य बोलना, कोई बात छुपाना पाप समझती हैं। हो हो करके वो हंसती। हंसी भी सहज नहीं, एक स्टाइल का हिस्सा थी। हल्के फुल्के मजाक करना, चुटकुले सुनाना और ठहाका मार कर हंसना उसे इन दिनों बहुत अच्छा लगता था। ये सेंस ऑफ ह्यूमर का हिस्सा है जो व्यक्तित्व के विकास के लिए अत्यंत आवश्यक है।
रात दिन कमरा बंद करके कैटवॉक करती, धुनों पे पांव थिरकाती। शुरू में उसे पेंसिल हील पर चलते हुए असहजता महसूस होती थी, पर इन दिनों उसने अपने पांवों को पूरी तरह संतुलित कर लिया था। एक बार गिर पड़ी थी, जिससे जब कभी कमर में दर्द की लहर बिजली सी उठती है, पर यह तो मामूली सी बाधाएं थीं। बड़ा सपना भविष्य के गर्भ में पड़ा था। गर्भवती माँ को गर्भस्थ शिशु के लिए जितनी सावधानियां बरतनी पड़ती हैं, उतनी ही सावधानियां तथा सलाहें वो मानकर चल रही थी। अनुदी, ये दुनिया बहुत बड़ी है, सब कुछ यहाँ भरा पड़ा है, पैसा, ग्लैमर, नाम, शोहरत। अगर मैं मिस एमपी बन गई तो मेरा नाम भी चर्चा में आ जाएगा, फिर मिस इंडिया तक पहुँचने का रास्ता साफ हो जाएगा। ढेर सारा पैसा, विज्ञापन और उसके बाद मैं सब कुछ बदल डालूंगी अनुदी, सब कुछ। ये छोटा सा मकान, ये मामूली से सस्ते कपड़े, छी छी, मन मार कर पहनने पड़ते हैं। ये जंग लगी अलमारी, ये पुराना धुंधला शीशा जिसमें आधा चेहरा लंबा और आधा चौड़ा दिखता है। कहकर वो फिर ठहाका मारकर हंस पड़ी। पूरे कमरे में उसकी शैलीबद्ध कृत्रिम हंसी गूंज रही थी। अनुदी ने महसूस किया कि उसकी निश्चल हंसी गायब हो चुकी है, उसकी जगह ले ली है जबड़ा फाड़ बत्तीसी दिखा हंसी, यानी प्लास्टिक की गुड़िया की हंसी, जिसमें ऊपर तक की दाढ़ें दिखें। गर्दन ऊपर उठाकर नाक सिकोड़ कर यानी ईश्वर के प्रति आस्था व्यक्त करना, पलकों को झपकाकर मुस्कुराना, कंधे उचकाकर बात करना और बात करते करते अकस्मात चुप हो जाना। अनुदी देखती उसकी आंखों में तितलियां उड़ रही हैं, नारंगी पीले रंग की तितलियां, हजारों रंग की तितलियां जो एक नज़र में मोहित कर लेती हैं, मगर छूते ही उनका रंग हाथों में लग जाता है या पंख टूट कर गिर जाते हैं। वृंदा आजकल पीएमटी की कोचिंग की जगह इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स में जाती है। ये बात पापा को पता चली तो सवाल जवाब शुरू हो गए, क्योंकि उनके जैसे नौकरी पेशा आदमी को समय, नौकरी और अपने तनावों के बीच किसी बात की तारतम्यता टूटने की संभावना ही नज़र नहीं आती, और जब आती है तो वे इसे सहन नहीं कर पाते। वृंदा कोचिंग नहीं जा रही है? उन्होंने पूछताछ शुरू कर दी। उसने कोचिंग छोड़ दी है, वो पीएमटी के परीक्षा नहीं देना चाहती है, अनुदी ने डरते डरते कहा। क्यों क्यों नहीं देना चाहती? पूरा पैसा जमा किया जा चुका है, आखिर क्या करेगी वो? फिर उसका पूरा दिन कहाँ बीतता है? क्या करती रहती है? कोई बताएगा? अनुदी कैसे बताएं? बताएंगी तो बात किस रूप में आएगी? कोहराम मचा देगी वृंदा कि अनुदी जिस काम से चिढ़ती हैं उसको होने नहीं देती। पापा को जानबूझकर बताया होगा। पापा क्या जाने कि उसका लक्ष्य बदल चुका है। चुपके से आकर एक चंचल मोहिनी कामना ने उसके जीवन को परिवर्तित कर दिया है। इन दिनों वो बाजार में पुस्तकें नहीं, आर्टिफिशियल ज्वेलरी खरीदने जाती है। कोचिंग न जाकर फैशन इंस्टीट्यूट की खुली छत पर रिहर्सल करती है।
इन दोनों उसे बाजार व चीज़ें लुभाती हैं, पलट पलट कर देखती है वो उन चीज़ों को और मन महसूस कर रह जाती है। जो चीज़ें उसकी देह की मदमाती सुंदरता को निखारें, लुभाएं, उनको पाने की चाह मन को बेचैन किए रहती है। पृथ्वी पर इतनी चीज़ें हैं मगर वो नहीं खरीद सकती। आसमान खुला है, अनंत है, मगर वो नहीं उड़ सकती। जब से भारतीय सुंदरियां मिस वर्ल्ड और मिस यूनिवर्स बनी हैं, जब से भारतीय सौंदर्य को अंतर्राष्ट्रीय मंच मिला, तब से वो आसमान को देखती रहती है। उसकी आंखों के सामने वही रंगीन, भव्य, चमचमाता स्टेज तथा उस पर हंसती मुस्कुराती अपनी अप्रतिम सुंदरता बिखेरती सुंदरियां दिखाई देती हैं। उस स्टेज की रंगीन चकाचौंध ने उसको पागल बना दिया है। कभी वो सुभद्रा कुमारी चौहान, प्रसाद, पंत और निराला की कविताएं याद करती थी, लेकिन अब याद करती है ब्यूटिशियन द्वारा दिए गए टिप्स, दिल थाम कर सुनती है उनके अवास्तविक स्टेटमेंट्स। दुनिया की परिक्रमा, सांस्कृतिक दूत, कई देशों के विशिष्ट अतिथि, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री से मिलने का गौरव, ढेरों इनाम, अपार धनराशि। सोचते सोचते उठकर बैठ जाती वृंदा, फिर मैं क्यों नहीं बन सकती? शीशे के सामने खड़ी हो स्वयं से पूछती वृंदा। मेरे बाल, मेरी आंखें और मुखाकृति दिव्य है, मुस्कुराहट चुंबकीय है। ज्यों ज्यों वो सोचती जाती, अपने अंगों को गौर से निहारती। विभिन्न मॉडल्स की नकल करते हुए कई बार सिर्फ बिकनी या देशी विदेशी पेंटी ब्रा में खड़ी हो जाती। क्यों नहीं बन सकती? जरूर बन सकती हो। शीशा उसे विश्वास दिलाता और मुस्कुरा देता। कहाँ से आ रही हो? शाम को अंततः पापा से सामना हो ही गया। पिछली बार कुछ ही नंबरों से पीएमटी में रह गई थी, इसलिए इस बार पापा ने अलग अलग विषयों की सबसे अच्छी माने जाने वाली कोचिंग दिलवाई थी, बल्कि पापा तो चाहते थे कि वो ड्रॉप ले ले। नहीं पापा, उसकी ज़रूरत नहीं है। हमने सुना है कि तुमने कोचिंग जाना बंद कर दिया है, क्या वहाँ पढ़ाई ठीक नहीं होती? जानती है वृंदा, पापा कभी सीधे सवाल नहीं पूछते। मुझे नहीं बनना है डॉक्टर, क्या फ़ायदा? कितनी मेहनत के बाद सेफ माने जाने वाला जीवन मिलता है, उस तरह का जीवन मैं नहीं जी सकती पापा। जानती हो कितना पैसा जमा किया है? मेरे पास रुपया बनाने की मशीन नहीं है। जितना पैसा आपने जमा किया है उतने में तो मेरी सैकड़ों ड्रेसेस आ जाती। इतना लंबा इंतज़ार नहीं कर सकती, मैं जल्द से जल्द कुछ करना चाहती हूँ पापा। क्या करना चाहती हो? कहाँ भटक रही हो? अब पापा की आवाज़ में सख्ती, शंका तथा तलखी आने लगी थी। पापा का पिता वाला रूप अब विशाल रूप धारण करता जा रहा था। इसी रूप से अनुदी थर-थर कांपती हैं। कॉलेज की कल्चरल एक्टिविटीज़ में भाग लिया है, एक फैशन शो है, उसमें मॉडलिंग करनी है। उसने पहली बार पापा के सामने बिना डर तथा लज्जा के अपनी महत्वाकांक्षा प्रकट कर दी। साथ ही पहला झूठ भी बोल दिया, मखमली झूठ।
इससे कैरियर बन जाएगा? पापा ने अपने बैग को टेबल पर रखते हुए कहा। अब वे पूरी बात करने के मूड में थे। सोचा था ये लड़कियां अपने पाँवों पर खड़ी हो जाएं ताकि समाज में लड़के ढूंढने में दिक्कत ना हो। अब इनको डॉक्टर बनना बुरा लगने लगा है, दादी ने बात तथा वातावरण को गरमाते हुए कहा। अम्मा, इसके लिए तो लड़कों की लाइन लग जाएगी, माँ ने उसका गुस्सा भरा चेहरा देखकर बचाव करते हुए कहा। देखो तो क्या कपड़े पहने हुए हैं। दादी ने मौका देखा और अपनी भड़ास निकालने लगी। उसका तंग जीन्स, स्लीवलेस टॉप जो कमर तक था, गोल गहरी नाभि स्पष्ट दिख रही थी। टॉप इतना छोटा कि ऊपर हाथ उठाने पर वक्ष के नीचे का हिस्सा दिख जाए। इधर इस उम्र की लड़कियों ने ब्रा पहननी बंद कर दी थी। दूधिया रंग की देह गहरे रंग में और भी ज़्यादा दमक रही थी। पापा ने चेहरा दूसरी तरफ कर लिया। अंदर जाकर पत्नी पर चिल्लाते हुए बोले, तुमने लड़की को बिगाड़ कर रख दिया है। पहले भी बिना दुपट्टे के सूट पहनती थी। तुम इसे रोकती टोकती क्यों नहीं हो? कहो इससे कि ये सब पहनना बंद करे और आम लड़कियों की तरह रहा करे। मुझे इसके रंग ढंग ठीक नहीं लग रहे हैं। देख लेना, ये हमारी बेइज्जती करवाएगी। वो सीढ़ी के पास खड़ी पापा की बातें सुन रही थी। छोड़ो भी, अभी तो बच्ची है वो, पहनने से क्या होता है? वे पापा को कन्विंस करने की कोशिश कर रही थीं। प्रायः पापा ऊपर के कमरे में आते नहीं हैं, मगर आज आकर देखा तो आश्चर्य में पड़ गए। ये क्या, यहाँ इंदिरा गांधी, स्टेफी ग्राफ और विवेकानंद की तस्वीरें हुआ करती थीं। तुम ही रोओगी फिर मत कहना, दादी ने बात को आगे बढ़ाते हुए कहा। पता नहीं किस युग में जीते हैं ये लोग, क्या मानसिकता है इनकी, कोई आधुनिक बौद्धिक समझ तो है ही नहीं। कूपमंडूक, हर बात इनकी मर्जी से होनी चाहिए। हे भगवान, कब निकलूंगी मैं इस घर से? कपड़ों पर ऐतराज करते हैं, कपड़े पहनने से किसी का चरित्र बनता बिगड़ता है। पुरानी टुच्ची मानसिकता। वृंदा होठों में बुदबुदाती जा रही थी। सारा सामान निकालकर फैला दिया और जोर से दरवाज़ा पटक दिया। उसने अपना मन हल्का करने के लिए कैसेट लगाया और एरोबिक करने लगी। पापा, दादी और अनुदी उसे इसी टेबल पर झुककर भारी भरकम किताबों में उलझा देना चाहती हैं। आंखों के नीचे काली झाइयाँ और पिचके गाल देखना चाहती हैं। वो चेहरा जो हर वक्त चिंताओं से पुता दिखाई दे। उसने कॉलेज की किताबें तथा फाइलें उठाकर नीचे रख दी और अन्य पत्रिकाएं जमा कर रख लीं, क्योंकि अब तो कॉलेज तथा मिस सिटी की प्रतियोगिताओं में भी मिस वर्ल्ड का पैटर्न ही अपनाया जाता है। बुद्धि और सौंदर्य का मिश्रण, दिमाग और देह का संगम, दिमाग की तत्परता, त्वरिता, तेजस्विता और देह की चपलता, चमक, लोच, उभार, उतार चढ़ाव की उद्दाम लहरें, आंखों की चमक और सबसे बड़ी खूबी हंसी, सभी का जादुई प्रभाव पड़ना चाहिए।
अनुदी, प्लीज़ इन प्रश्नों के उत्तर ढूंढ दो, मैं याद कर लूँगी। न्यू रिलीज म्यूजिक कैसेट्स, फिल्मों के नाम, ऑस्कर विजेता, निर्देशकों के नाम, संगीतकारों व नायकों के नाम, और भी ऐसे प्रश्न जो पूछे जा सकते हैं, याद करवा दो अनुदी। उसने अनुदी की चिरौरी करते हुए कहा। अनुदी को चिढ़ हो उठती है। याद करना है तो महान लोगों को याद करो, देशों और भाषाओं के बारे में, युद्ध और सैनिकों के बारे में जानो। इंद्रधनुषी दैहिक रंगों में इनकी जगह कहाँ? निस्तेज पड़ती स्मृतियों के साथ ये क्यों चलेंगी? क्या रखा है आपके इतिहास में, बताओ, है कोई याद रखने वाली बात? अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बने फिरते हैं पाखंडी लोग, झूठे। वो मखौल उड़ाकर कहती और अनुदी नाराज। आज वो अनुदी को छेड़ेगी नहीं, इसलिए उनके सामने डायरी रखी और ड्रेस पर प्रेस करने लगी। कितने कम दिन रह गए हैं, जज भी बड़ी बड़ी हस्तियां हैं जो बाहर से आ रहे हैं। सुनीति से उसकी प्रतिस्पर्धा है, वो किस बात में आगे निकल सकती है? जीके में, ड्रेसों में, कैटवॉक में या फिगर में? नहीं, वो मेरे सामने नहीं टिक पाएगी, ये खिताब मेरा ही होगा। लेकिन वो बाजी मार ले गई तो? इतने लोगों के बीच पार्शियलिटी नहीं हो सकती। अनुदी से बात करो तो वो डिप्रेस कर देती हैं। वे मानती हैं कि मेरे भीतर प्रतिस्पर्धा नहीं, ईर्ष्या है। मैं ईर्ष्या क्यों ना रखूं? मैं क्या कोई अहिंसावादी सन्यासिनी हूँ कि रास्ता चलते किनारे खड़ी हो जाऊं कि लीजिए महाशय पहले आप निकलिए। जिस दिन कॉलेज में कॉन्टेस्ट हुआ था, हमेशा की तरह तिल रखने की जगह नहीं थी। लड़कियां टीचर्स तक को धक्का मारकर बैठ जाती हैं और विडंबना यह कि बाकी के कार्यक्रमों के लिए पकड़ पकड़ कर डांट कर बैठाना पड़ता है। वो व्यंग करती, सुनाओ घिसी पिटी बातें, झूठी उपलब्धियों को कोई नहीं सुनेगा। कहो मेरा भारत महान, कहो हम उस देश के वासी हैं जिस देश में। वो तथा उसका ग्रुप खूब हूटिंग करता। अरे उड़ने दो चिड़ियों को, खोल दो हृदय के द्वार, दबी हुई चेतना को भरने दो। ये पुराण पंथी लोग पीछे ले जाएंगे, सतयुग लाएंगे, ऊपर से लगाएंगे तिलक और तिरछी निगाहों से देखेंगे लड़कियों के उभारों को। पूछो इनसे कि क्या रखा है पीछे। उस अंधकार से भरे समय में जो खून और युद्धों से भरा हुआ है, जो षड्यंत्रों और छल कपट से भरा है, धार्मिक रूढ़ियों ने तुम्हें अंधा बना दिया है। पापा डांटते हैं मेरे कपड़ों को देखकर। वो कंचुकी बालाएं इसी धरती की थी ना। इतिहास की छात्रा की आत्मा उसके भीतर आकर बैठ जाती और फिर अतीत चाहे कितना भी सुंदर, भव्य तथा महान क्यों ना हो, वर्तमान के एक क्षण से बढ़कर नहीं हो सकता। ओ मृतात्माओं के मुरीदों, उनकी सड़ी गली परंपराओं के नाम पर मातम मनाकर अपनी सुंदर कन्याओं को बेवक्त मत मारो, मत बना दो उनको बेवक्त बूढ़ा। घंटों निकल जाते थे इसी तरह की बातों बहसों में। प्रतियोगिता का समय नज़दीक आने के कारण उत्तेजना तथा तनाव बढ़ना स्वाभाविक ही था।
रात रात भर प्रश्नोत्तर याद करना, कैटवॉक करना, इसी से कमर में दर्द रहने लगा था। भरपूर पैसा न होने के कारण मन में टीस भी उठती थी कि मन माफिक चीज़ें नहीं ले सकेगी। कई बातों, स्थितियों को लेकर अपराध बोध और कुंठा डंक मारती रहती है कि आम लड़कियों का जीवन सिर्फ तरसने में निकल जाता है। बस इसी एक पॉइंट में कुछ लोग उससे आगे निकल जाएंगे, यही विचार उसे उद्विग्न कर देता, मगर जुनून कम ना होता था। इन्हीं मनोग्रंथियों को निकालने के लिए उसने जोर जोर से पांव पटके, जोर से चीखी और सब पर गुस्सा उतारने लगी। किसने कहा था तुम पार्टिसिपेट करो? अनुदी अपनी पुरानी धुन में नाराज होने लगती। तुम्हारा अपना किया धरा है ये सब, दूसरों को दोष क्यों देना चाहती हो? सब मुझे पार्टिसिपेट करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं और घर के लोग, आप अनुदी आप सिवा डिस्करेज करने के क्या करती हैं? वो रुआंसी हो उठती। मेरी सुंदरता, मेरी प्रतिभा, एक बार ट्राई करने में ऐसा क्या गजब हो जाएगा? तुम्हारा खर्च कहाँ से उठाया जाए? मेरे जितने पैसे जमा थे वो सब दे चुकी हूँ, और तुम सुंदर हो तो क्या इसका प्रदर्शन करना ही चाहिए? स्टेज और मार्केट की चीज़ बना ली तुमने अपनी सुंदरता को, और जीवन में पाखंड वैसा ही जैसे विश्व सुंदरी बनने के पहले हर हिंदुस्तानी लड़की को मदर टेरेसा विश्व की सबसे खूबसूरत औरत लगती है और वायदे करती है, समाज सेवा को पहला धर्म बताती है। कितनी खोखली लगती हैं उनके मुंह से ये बातें। वहाँ बैठे जज भी उनके उत्तर सुनकर मुग्ध हो तालियां बजाते हैं। इन व्योम बालाओं द्वारा किया गया सेवा का संकल्प भविष्य में दो कौड़ी का रह जाता है। बाद में फिल्मों और मॉडलिंग से फुर्सत नहीं मिलती। सेवा तो दूर, देखना तक पसंद नहीं करती तुम्हारी ये विश्व सुंदरियां। वे हैं तुम्हारी आदर्श और उनके रास्ते पर चलने के लिए तुम इतनी उतावली हुई जा रही हो। विकलांग बच्चों तथा वृद्धों के बीच मुस्कुराकर फोटो खिंचवा लेना, बस यही उनका प्राप्य होता है। बाद में कोई पूछता है तो साफ मुकर जाती हैं। विकलांगता क्या होती है तुम समझ सकती हो? उनकी विकलांगता के बीच जाकर कोई इस तरह की हरकतें करता है तो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। वृंदा, कहाँ खो गए तुम्हारे आदर्श? डॉक्टर बनकर जनसेवा करने का वो सपना। अनुदी, अपने पर्सनल फ्रस्ट्रेशन मत निकालो। आपको जो चीज़ें पसंद नहीं हैं इसका मतलब ये नहीं है कि वे मुझे भी ना पसंद हों। आप चाहे ताना मारो या खिल्ली उड़ाओ, मेरा मन और इरादा नहीं बदल सकती। मैं स्वयं अपनी व्यवस्था कर लूँगी। वो आंखों में आंसू लिए निकल गई। आज वो स्वयं को भूल चुकी है। उसे भविष्य में सौंदर्य की देवी बनना है। धन दौलत तथा शानो शौकत जिसके पाँवों में पड़ी होगी, इसलिए वो अपनी ही मूर्ति को तराश रही है। अपनी मुस्कुराहट, अपनी वाक्पटुता तथा अपनी परफॉर्मेंस से दुनिया के सौंदर्य विशेषज्ञों को मोहित करना है उसे। सारी दुनिया उसके दिमाग में गेंद की तरह घूमती रहती है। वो इन दीवारों को फाड़ कर उड़ जाना चाहती है। और अनुदी बेवकूफ़ कहीं की, कभी आगे की सोच ही नहीं सकती।
आज जिस खबर ने उसे विचलित कर दिया था वो थी शहर की सबसे अच्छी ब्यूटिशियन को सुनीति ने बुक कर लिया था। अब उसे निर्भर रहना पड़ेगा किसी दूसरी ब्यूटिशियन या अनुदी पर। अनुदी ने ब्यूटिशियन का कोर्स किया था। अपनी ड्रेसों को रखते हुए उसका मन उदास हो गया, आत्मविश्वास ही डगमगाने लगा। मगर नहीं, यही वो दिन है, दिन का संघर्ष है, संघर्ष से उपजा सपना है जो भविष्य में उन तमाम अभावों को दूर करके उसके लक्ष्य की पहली सीढ़ी बनेंगे। अनुदी, आपने सारे प्रश्न लिख दिए थे? जगजीत सिंह और तमाम नए कैसेट्स का नाम लिख दिया? तुम्हारी आदर्श कौन है? क्या करना चाहोगी? बनावटी उत्तर मत देना, लोग हंसते हैं उस तरह की बातें सुनकर, समझी? अनुदी ने फिर कटाक्ष किया। तो सत्य बोलूं, सच की पुतली? वास्तविकता कौन देखना और सुनना चाहता है? इस दिखावटी दुनिया में सब बनावटी है, समझी अनुदी? तुमसे ज़्यादा ईमानदार तो मैं हूँ कि जो मन में है वो करना तो चाहती हूँ। आप तो अपनी इच्छाओं तक को कुचलती रहती हैं और झूठा नाटक करती हैं पापा और परिवार की खातिर, है ना? फिर वो अपनी उत्तेजना पर काबू पाकर एकदम नरम पड़कर बोली, अच्छा सॉरी अनुदी, प्लीज़ बुरा मत मानना, मैं इस समय बहुत टेंशन में हूँ, माफ़ कर दो प्लीज़, आप मुझे सपोर्ट करो। सामने खचाखच भरा है हॉल, ऊपर नीचे सामने के कॉरिडोर तक। उत्सुक चेहरे, उत्तेजित निगाहें। उसके दिल की धड़कन बढ़ती जा रही थी, गाल तपने लगे और लगा कान के नीचे से गर्म हवाएं निकल रही हैं। पाँवों में अजीब सी थिरकन और आंखों के अंदर से छलकती कामनाओं के दीप्ति और चौड़ी होती मुस्कान। अब वो फर्स्ट टेन में है। उसने अनुदी की तरफ देखा, वे जरा भी नहीं मुस्कुराई, पर उसकी ड्रेस तथा मेकअप संभाल रही हैं। फिर अब फर्स्ट फाइव में है वो। बढ़ता आत्मविश्वास उसके चेहरे पर साफ झलक रहा था। लहरें नर्तन कर रही हैं अंदर। रोम रोम खड़ा हो गया है आवेश और उत्तेजना से, रोमांच से। प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उत्तर देते समय आत्मविश्वास, आवाज में खनक, उतार चढ़ाव, उच्चारण में शुद्धता, शब्दों के अनुरूप भावों का प्रदर्शन। Thank God, पूछे गए सवाल बहुत ज़्यादा कठिन नहीं थे। अब फर्स्ट तीन में है वो। उत्तेजना के क्षण हर क्षण के साथ बढ़ रहे हैं। हे ईश्वर, उसने मन ही मन सारे ईश्वरों को याद किया। अंदर लॉकेट में गणेश जी की मूर्ति को माथे पर लगाया। इस समय वो किसी की तरफ देखना नहीं चाहती थी, अनुदी की तरफ भी नहीं। यही वो क्षण है जो उसे उस दुनिया की ओर ले जाएंगे, जो उसके भाग्य का दरवाज़ा खोलेंगे। जीवन का प्रथम लक्ष्य, सफलता का पहला पड़ाव, पहली उपलब्धि। पूरी देह में कंपन चल रहा है। एक प्रश्न का उत्तर तीनों से लिखवाया जा रहा था। नारी के व्यक्तित्व में क्या विशेषताएं होनी चाहिए जो उसके व्यक्तित्व को संपूर्ण बनाती हैं? वो लिख रही है, नहीं हिंदी में नहीं, अंग्रेजी में। यहाँ अंग्रेजी का ही वर्चस्व रहता है। इतनी प्रैक्टिस तो उसने कर ही ली थी।
Second runner up Kumari, first runner up और मिस मिस वृंदा। कानों पर विश्वास नहीं, आंखों के सामने पूरा ऑडिटोरियम का दृश्य धुंधला दिखाई दे रहा है। आंसू जो छलक आए हैं। तीनों सुंदरियां एक दूसरे को चूम रही हैं। माहौल एकदम मिस इंडिया कॉन्टेस्ट जैसा है। जिन्होंने स्पॉन्सर किया था वे गिफ्ट्स दे रहे थे। कमिश्नर ताज पहना रही हैं। अनुदी भीड़ के पीछे गुम हो गई हैं। वो ढूंढ रही है, मगर प्रेस से आए छायाकारों, टीवी कैमरों ने उनको और पीछे कर दिया है। पता नहीं कितनी देर तक फोटो निकालते रहे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया फिल्म बनाते रहे। मेकअप उतारते हुए वो स्वयं को निहार रही थी। पेपरों में छपे अपने फोटो का उसे इंतज़ार था। फोटो निकलवाते हुए काफ़ी समय निकल गया था। अनुदी, वो अनुदी के गले से लिपट गई। मैंने कहा था ना, मैं करके दिखाऊंगी। फोटो मत निकलवाना, पैसे कहीं अपने को ना देने पड़ जाएं। अनुदी ने कान में फुसफुसा कर कहा। उसका चेहरा क्षण भर के लिए उतर गया, लेकिन वो पूर्ववत मुस्कुराती रही। इस समय आकाश खाली है, उसके पंख दूर दूर तक कहीं नहीं टकराने वाले। सात समंदर के पार दूर देश में कोई बुला रहा है उसे, उसे जाना ही होगा। कई घंटे हो गए थे। बधाइयाँ और प्रशंसाएं बटोरते हुए जब वे दोनों घर लौटी तो रात के दो बज रहे थे। मम्मी पापा खिड़की के पास बैठे थे, बेचैन निगाहों से सड़क देख रहे थे। चिंता के मारे जान निकली जा रही थी। पता नहीं कितनी निगाहें बेटियों का पीछा कर रही होंगी। तुम्हें जाना चाहिए था, पापा ने माँ को झिड़का। गई तो है अनु, बाकी वे लोग हैं। वो मिस एमपी चुनी गई है। तो क्या हो गया, इसी में तो महीनों बर्बाद कर दिए हैं पढ़ाई लिखाई छोड़कर। दादी ने पीछे से ताना मारा। अभी कुछ मत कहना, माँ ने दादी को कहा। कहाँ देर हो गई? आते ही प्रश्नों की झड़ी लग गई। हम सब लोग आइसक्रीम पार्लर पर आइसक्रीम खाने के लिए रुक गए थे। उस समय किसी ने कुछ ना कहा, पर सबके चेहरे फूले हुए थे। स्थानीय पेपरों में कॉलेज की मिस हो या शहर की, उनके फ़ोटो को मुख्य पृष्ठ पर छापा जाता था। उसी तरह जिस तरह मिस इंडिया के फ़ोटो दिल्ली तथा मुंबई के पेपर्स पर छपते हैं। पापा ने गौर से देखा, क्या ये उनकी ही बेटी है, वृंदा? पहचान में नहीं आ रही थी। इतनी खूबसूरत, मुक्त हंसती हुई, आधे आसमान में उठे हाथ, फ्लाइंग किस करते हाथ, अलग अलग पेपरों में अलग अलग पोज तथा मादक अदाएं मुद्राएं छपी थीं। फ़ोन की घंटी लगातार बज रही थी। बधाई, प्रशंसा। पापा की समझ में नहीं आ रहा था कि सौंदर्य प्रतियोगिताओं में जीतने पर इतनी बधाइयाँ क्यों दी जा रही हैं और क्या ज़रूरत है। पहले तो यूपीएससी, पीईटी और पीएमटी या एमपी पीपीएससी में सेलेक्ट होने पर क्या घरवाले, क्या पड़ोसी, सभी को गर्व महसूस होता था, मिठाई बांटी जाती थी। लेकिन आज उन्हें हल्की सी झेप महसूस हुई कि लोग उन्हें इसलिए बधाई दे रहे हैं क्योंकि उनकी बेटी खूबसूरत है, खूबसूरती की प्रतियोगिता में प्रथम आई है।
खूबसूरती बाजार में पहुंच चुकी है। आज भी बाप अपनी जवान होती लड़की को देखकर चिंता के मारे निश्चिंत होकर सो नहीं पाते हैं और मैं जवान होती लड़की के सौंदर्य के प्रचार को देख रहा हूँ। उन्हें समझ में नहीं आया कि वे खुश हों या नाराज़। पेपर वालों के लगातार फ़ोन आ रहे थे। टीवी चैनल भी कहाँ पीछे रहने वाले थे। ताज़ा खिले चेहरे को कौन नहीं दिखाना चाहता है? चैनलों के बीच प्रतिस्पर्धा की कौन पहले क्या दिखा सकता है? चेहरा तो किताबी हो ही गया था। वृंदा की चाल ढाल में भी नजाकत नफासत उभर आई थी। वो स्वयं को ही हसरत भरी निगाहों से देखती रहती थी और विशिष्ट होने का प्रदर्शन करती। सचमुच कितने दिनों तक वृंदा स्वयं को तनाव मुक्त महसूस कर रही थी। एक एक पल सामने से गुजर रहा था। अब भी विश्वास नहीं हो रहा था। लग रहा था सपना देखकर उठी है। मन करता घंटों बैठकर बातें करे, खिलखिलाए, चीखे, खूब खाए पिए। पता नहीं कितने दिनों से भूखी थी। फिगर मेंटेन करने के चक्कर में चुन चुन कर और गिन गिन कर चीज़ें खाती थी। वो किसी के भी फ़ोन तथा ऑफ़र को नेगलेक्ट नहीं करना चाहती थी, इसीलिए बहुत ध्यान रखती है। अपना नेटवर्क फैलाने के लिए कुछ तो करना ही पड़ेगा। काश ये काम भी अनुदी करती। अब तो पढ़ लो। आज अपनी सुंदरता को लेकर तुम जितनी फूली नहीं समा रही हो, उतनी सुंदरता तो घर घर में छुपी रहती है, पर मजाल है कि कोई ताक झाँक कर ले। उस वक्त सुंदरता बाजार के लिए नहीं थी और तुम प्रदर्शन के लिए खड़ी हो कि आओ देखो मेरे होंठ सुंदर, मेरे पाँव सुंदर, मेरे दादी। आप अपने समय की बातें जाने दीजिए। आपका समय आपको प्यारा होगा, हमें तो वितृष्णा है। सिवा पाखंड के आप लोग कुछ नहीं करते हो, आज भी करते हैं। दादी ने देखा, फिर नए पोस्टर लगा दिए गए जो कम से कम वस्त्र वालों थे। वे समझ गई यहाँ विरासत नहीं, विरासत के चिन्ह भी नहीं हैं। वर्तमान का छाया लोक पसरा हुआ था, बाहर से लेकर भीतर तक। अनुदी, इंटरसिटी मिस कॉन्टेस्ट बेंगलोर में होने वाला है। वे लोग चाहते हैं कि मैं उसमें पार्टिसिपेट करूं। पूरा खर्च उठाने को तैयार हैं स्पॉन्सर्स। अब उसमें भी भाग लोगी? क्यों, क्या बुराई है? कौन नहीं आता उसमें? एक्टर, समाजसेवी, पत्रकार, बिजनेसमैन, साहित्यकार, मॉडल्स। सोच कर देखो अनुदी, अपनी जेब से क्या जाएगा? कुछ भी तो नहीं। और चांस मिल गया तो अच्छी मॉडलिंग की शुरुआत हो जाएगी। फिर जो पैसा और शोहरत मिलेगी उससे मेरा सपना भी पूरा हो जाएगा। मैं कुछ नहीं जानती, पापा से परमिशन ले लो। आप ऐन वक्त पर मुकर जाती हो। मैं तो भाग लूँगी, चाहे जो भी स्थिति हो, पापा को मना ही लूँगी। पापा तक बात पहुंची ही नहीं, माँ को मना लिया वृंदा ने, पर दादी पापा की तरफ से दीवार बनकर खड़ी हो गईं। आजकल ये बातें नहीं चलती, ये तो ब्राइट फ्यूचर की तरफ ले जाता है मॉडलिंग, एक्टिंग का फील्ड। लोग क्या क्या नहीं कहते, किस नज़र से देखते हैं। मैं कोई छुई मुई नहीं हूँ, किसी की बुरी नज़र से मैं मुरझा नहीं जाऊँगी। मुझे अच्छे प्रोग्राम मिलने लगे हैं या नहीं, मैं अपना और अनुदी का सारा खर्च निकाल लूँगी।
दादी, ये मौका फिर नहीं मिलेगा। अगले साल तक कौन याद रखेगा? नई मिस आ जाएगी, उसके पीछे लोग लग जाएंगे। फिर मिस इंडिया के लिए जाओगी? जाओगी से क्या मतलब? उसमें शामिल होना लाइफ की सबसे बड़ी अचीवमेंट होगी। डॉक्टर बनाकर आप मुझे आत्मनिर्भर बनाना चाहती हो तो इस फील्ड में भी पैसा कमाकर आत्मनिर्भर हो जाऊंगी। चार दिन की चांदनी, फिर अंधेरी रात। सितारों को डूबते वक्त नहीं लगता है बेटी। दादी का चेहरा सख्त से सख्त होता जा रहा था। इस लड़की से बात करना बेकार है, हर बात में बहस करती है। बरामदे में आकर बैठी ही थी कि फ़ोन की घंटी बजने लगी। कितने फ़ोन आने लगे हैं, उन्होंने व्यंग्यात्मक लहजे में कहा। तो क्या हो गया, लड़के ही तो हैं, कोई अपराधी तो नहीं है। दादी, आजकल जेंडर मायने नहीं रखता, सब एक हो गए हैं, एक जगह बैठकर बाहर जाकर काम करते हैं। हास्यास्पद लगती हैं ये बातें। इज्जत से रहने दोगी या नहीं? वे बिना वजह आवाज़ ऊंची करके चिल्लाई ताकि पूरे घर को पता चल जाए कि वृंदा क्या कह रही है। कैसी नॉनसेंस बात करती हैं आप, और कोई होता तो कितना प्रमोट करता, कितना फ़र्क करती हैं। जो लड़कियां साधारण रंग रूप की होती हैं वे भी इस भाग लेती हैं क्योंकि उनके पेरेंट्स इंस्पायर करते हैं। पापा भी मुंह फुलाकर बात करते हैं। क्या मेरे ऊपर आपकी इन बातों का असर नहीं पड़ता? लड़की का चरित्र शीशे की तरह होता है, जरा सी चोट से दरारें पड़ जाती हैं। चरित्र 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 नहीं हो गया, मोम हो गया। क्या होता है चरित्र? क्या लड़कों के साथ खड़े होने से या हंसकर बात कर लेने से या उनके साथ काम कर लेने से चरित्र बिगड़ जाता है? फैशनेबल कपड़े पहन लिए, किसी कॉन्टेस्ट में भाग ले लिया तो चरित्र बिगड़ गया। आपकी अपनी कोई सोच है या नहीं? लांछन पर लांछन लगाती जा रही हैं। वो गुस्से से कांप रही थी। ये पवन और हरीश कौन हैं? क्यों बताऊं कि पवन और हरीश कौन हैं? गुरप्रीत कौन है? सब दोस्त हैं, ईमानदार हितैषी दोस्त, एड एजेंसी चलाते हैं। इसके बाद मुझसे कोई कुछ नहीं पूछेगा और ना ही मैं कुछ बताऊंगी। यहाँ भी कम कंपटीशन है क्या? सैकड़ों लड़कियां इस शो बिजनेस का हिस्सा बनने के लिए लाइन लगाकर खड़ी हैं। फिर वही ब्यूटी ऑफ ब्रेन से पार पाने की कड़ी स्पर्धा रात दिन एक कर रही है। सुबह जिम जाती है, शाम को योग, हफ्ते में दो दिन स्विमिंग। ब्यूटी पार्लर में त्वचा का ट्रीटमेंट चल रहा था। डाइट चार्ट कमरे में लगा था। घड़ी की सुइयों ने उसकी दिनचर्या को बांध दिया था। एक एजेंसी से उसने अनुबंध कर लिया था और वो एजेंसी उसको बनाने, तराशने, संवारने में लगी हुई थी। उन लोगों का भविष्य उसके साथ जुड़ा हुआ था। पवन व हरीश उसके लिए चक्कर पर चक्कर लगाते। छोटी सी एड कंपनी फैशन डिज़ाइनिंग को बड़ी एजेंसी बनाने की चाह में वृंदा को प्रमोट कर रहे थे। शहर में दो तीन फैशन शो आयोजित कर चुके थे, मगर इस बार बड़े मॉडलों की स्वीकृति की वजह से उनका उत्साह बढ़ा हुआ था। उन्हें मालूम है वृंदा उनकी महत्वाकांक्षाओं की कसौटी पर खरी उतरेगी। अभावग्रस्त आदमी स्वप्नों व महत्वाकांक्षाओं की पूंछ भी जल्दी पकड़ लेता है।
उस दिन क्या बात है? अनुदी ने प्यार से पूछा। तबीयत तो ठीक है, किसी ने कुछ कह दिया? अनुदी, पवन ने कुछ ऐसी कोशिश की है कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। वो कुछ ज़्यादा ही फ्री होना चाहता है, लेकिन मैं उसे इस समय नाराज़ नहीं करना चाहती हूँ। वही एक व्यक्ति है मेरे पास जिसके कॉन्टैक्ट्स इस फील्ड में बहुत अच्छे लोगों से हैं। वो मेरी ज़िंदगी को मंजिल तक ले जा सकता है। वो मॉडलिंग की दुनिया का प्रथम सोपान है। यहाँ से कुछ पैसा मिलेगा तो मैं मिस इंडिया के लिए फ्री माइंड होकर तैयारी कर सकूँगी। किसी भी कीमत पर। फिर किसी भी बात का बुरा क्यों लगता है? अनुदी ने व्यंग से कहा। फिर कह रही हूँ वृंदा, बात मान जाओ। जैसे जैसे आगे बढ़ोगी चैलेंज आएंगे। इस देह के प्रदर्शन में तुम ऐसा कुछ मत कर बैठना कि ज़िंदगी भर पछताना पड़े। अनुदी, वहाँ इन बातों का कोई मतलब नहीं होता है, सब कुछ फ्री है। मेरे आड़े मिडिल क्लास सोच आ जाती है। मेरे वे संस्कार केंचुल की तरह मन को जकड़े रहते हैं। इस दुविधा से मुझे स्वयं निकलना ही होगा। किसी के छू लेने या गले लग जाने या चिपका कर पकड़ लेने में कोई बुराई नज़र नहीं आती, मगर अपने परिवार में ये सब इतनी घटिया नज़र से ही देखा जाएगा। मुझे वहाँ भी वो एहसास जकड़े रहता है। लुक छुप कर कुछ नहीं किया जाता है। याद है आपको मोटी नाक वाला आदमी जो हमें अपने सिर पर बैठाकर मुंडी घुमाता था, चूमता था, जांघों पर गुदगुदी करता था। एक बार तो उसने इतनी जमकर सिर रगड़ा था कि मुझे जलन होने लगी थी और उतारते वक्त उंगलियां लगाता था। छी, गंदा आदमी। तुमने पहले क्यों नहीं बताया? तब मुझे डर लगता था अनुदी, हम मिडिल क्लास की लड़कियां इसी कॉम्प्लेक्स में रहती हैं। अनुदी, मेरे भीतर वो कुंठा, संकोच तथा संकीर्णता भीख मांगते रिरियाते बच्चों की तरह झलकने लगती है। कैमरे की आंख सब पकड़ लेती है। कैमरामैन का कहना है कि मुस्कुराते हुए भी मेरे चेहरे पर दयनीयता तथा याचना का भाव झलक आता है, यानी अंदर से आप में आत्मविश्वास नहीं है। तब अनुदी स्वयं पर गुस्सा आने लगता है। यह गिड़गिड़ाहट का भाव कब तक मेरी आंखों तथा मुस्कुराहट में आता रहेगा? क्यों आता है? वास्तव में मैं अंदर से वही हूँ। काम के लिए गहरी चाह है, वो याचक बना देती है कि कहीं ये चीज़ छूट ना जाए हाथ से। मन तो पाने के लिए उतावला है। बताओ अनुदी, जिस हाथ मिलाने पर पापा ने आपको चांटा मारा था, वही हाथ मिलाना, एक दूसरे को चूम लेना यहाँ मैनर्स में आता है। आज मैं दसों लोगों से हाथ मिलाती हूँ, लेकिन इतना सा बदलाव भी मेरे भीतर वो कॉन्फिडेंस नहीं ला पाया जो मेरी मुस्कुराहट और आंखों को चमका दे। अनुदी गौर से उसका चेहरा देख रही थी। कमनीय चेहरे पर भीतर से उठी सघन उदासी तथा बेचैनी ने तनाव के साए उतार दिए थे। एक भोली सी निष्कपट बच्ची, फुदक फुदक कर चलने वाली मासूम बहन कहाँ कहाँ की बातें सोचने लगी है। देह की नश्वरता और सभ्यताओं के संघर्ष को इतना बड़ा रूप दे डाला उसने। संस्कार, चरित्र सब उसकी भाषा में शामिल हो गए हैं। एक महत्वाकांक्षा ने उसे यकायक ही सोच के स्तर पर प्रौढ़ बना दिया है।
हमें आत्मविश्वास और आत्म स्वाभिमान के साथ रहना चाहिए। होगी औरों के पास दौलत, पर किसके पास है ऐसा नैसर्गिक मंत्र मुग्ध करने वाला व्यक्तित्व? एक बात ध्यान रखना वृंदा, हड़बड़ाहट में कोई ऐसा कदम मत उठा लेना जिसको लेकर परिवार व तुम्हें स्वयं शर्मिंदगी उठानी पड़े। परिवार को तो बात बात में शर्मिंदा होने की आदत पड़ी हुई है। कब तक इन बातों का टेंशन रहेगा कि परिवार में ये नहीं चलेगा, वो नहीं चलेगा, ये मर्यादा रखो, वो नैतिकता है। दुनिया कहाँ जा रही है और आप लोग? आपको लेकर मुझे दुख होता है अनुदी। हर एक के सामने वो सफाई दे, हर बात को तर्क के साथ प्रस्तुत करे, यही काम रह गया है उसका। आज उसकी रिकॉर्डिंग थी, उसके बाद रिहर्सल। पवन के साथ आगे शूटिंग की प्लानिंग करनी थी। हर चीज़ महंगी है। बाजार का ये महंगापन उसे उदास कर देता है। बाजार का मायावी रूप इसे एहसास करवा देता है कि इसमें घुसने के लिए तुम्हारा पर्स कितना भारी होना चाहिए। तब बाजार ही जैसे उसके लिए प्रेरणा का काम करता है कि तुम्हें हर हाल में आगे बढ़ना है। हर जगह पापा का पैसा खर्च नहीं किया जा सकता है। पापा ज़्यादा बोलते नहीं हैं, उनकी खामोशी ही उनका अस्त्र है। वो स्वयं को आत्मकेंद्रित करना चाहती है। हर आदमी अलग है, अलग वजूद वाला, फिर भी रिश्तों के होने या टूटने का भय अचेतन मन में छाया रहता है। वर्जनाहीन मन लेकर काम करना चाहती है, मगर परिवार का प्रेम, परिवार के प्रति लगाव बेड़ी का काम करता है। पापा से लगातार अबोला बंधा है, सामने पढ़ते तब भी कुछ नहीं पूछते। इसे वो क्या माने? उनकी मौन स्वीकृति या विरोध का मौन रूप? पापा भी तो एक ढर्रे की लाइफ जीते आ रहे हैं, वही खटारा स्कूटर, वही दोयम दर्जे की चीज़ें। वो सब कुछ बदल देना चाहती है, कायाकल्प करना चाहती है। शो के दो दिन रह गए थे। ऑफिस की छत पर घंटों रिहर्सल चलती, बीच बीच में हंसी मजाक, छेड़छाड़। जो मॉडल आ रहे थे वे सभी थ्री स्टार होटल में रुकने वाले थे और उन्हों से उसे जाकर मिलना था। पवन मिलवाने पर जोर दे रहा था। उसने अपनी सबसे अच्छी जीन्स तथा टॉप पहना, हल्की ज्वेलरी के साथ। उनके सामने ठीक तो लगूंगी? वही मानसिकता फिर उसको जकड़ने लगी थी। जब वे लोग होटल पहुंचे तो पांचों लोग बाहर निकलने वाले थे। उसके बाद उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। लंबे छरहरे एकदम तराशे हुए बदन वाले खूबसूरत युवक, पुराने जमाने जैसी भव्यता, देव पुरुष सरीखे चुंबकीय आकर्षण और लड़कियां, उनकी ड्रेस और ज्वेलरी तो क्या, चप्पलें तक देखकर हतप्रभ रह गई वृंदा। बात करने की स्टाइल, मुस्कुराने का निराला अंदाज, होटल की चमक दमक और भव्यता ने उसे चमत्कृत कर दिया।
अनुदी, ये होता है जीवन, ऐसा शानदार। देखो तो दुनिया में कितनी खूबसूरती है, कितनी संपन्नता है, कितनी बेमिसाल चीज़ें हैं। अनुदी, एक हम लोग हैं कि अपने अभावों को गले लगाकर गर्व महसूस करते हैं, घुट घुट कर मर जाते हैं, ये सोचकर कि ये नहीं करना, वो नहीं करना, हमारी सारी वर्जनाएं। और ये लोग, ये लोग भी तो किसी परिवार से रहते होंगे, इनके भी तो माँ बाप होंगे। लौटते हुए अपनी हीनता से घिरी थी और अनुदी को परोक्ष रूप में तैयार कर रही थी। नींद में, ख्वाबों में हर क्षण उन्हीं के बारे में सोचती रही। आजकल यही होने लगा है कि कोई भी बात उसकी अंतरात्मा तक पहुंच जाती है, दिमाग वहीं जाकर सिमट जाता है। हर महत्वाकांक्षा इनकी गुलाम, हर चीज़ इनके पास, लोग इनके आगे पीछे घूमते हैं, एक मुश्त पा लेना चाहते हैं। बस यही है वो राह जिस पर उसे चलना है और पवन है वो व्यक्ति जो उसे वहाँ तक पहुँचाएगा। वो नए जोश खरोश के साथ जुट गई। उस वक्त रात के बारह बजे रात की नीरवता और मादकता अपनी द्वितीय के साथ उसके भीतर उतरने लगी। चांद, तारे, जुनैया जैसे सब उसको यही कह रहे थे, कुछ भी नामुमकिन नहीं है, सब कुछ अपने हाथ में होता है। भाग्य, मेहनत, आत्मविश्वास, बुद्धि और सौंदर्य को संचालित करने की कला में पारंगत होना है। पापा, आप चलेंगे? पापा ने माँ की तरफ देखा। माँ ने सहमति में सिर हिलाया। ये लड़की बचपन से ही जिद्दी और बिंदास स्वभाव की रही है। ना जाने कैसे ख्याल आते थे उसको कि वो हवाई जहाज़ में घूमेगी, कि उसके साथ उसके पति के पास खूब पैसा होगा, बंगला होगा, बंगले में उसका साम्राज्य होगा। तब भी उसे स्वयं पर गुमान था। उसे काले रंग से चिढ़ थी, बल्कि वो काले रंग की चीज़ों और लोगों से डरती थी। हम सभी चलेंगे, माँ ने कहा। ये घटना शो के पहले की है। जब वृंदा लौटकर आई तो ग्यारह बज चुके थे। थकान से उसका जोड़ जोड़ दुख रहा था, चेहरा मुरझा गया था, आंख मुंदी जा रही थी, गालों पर लालिमा उतर आई थी, आंखों में अरुणाभ मादकता थी। वृंदा, अनुदी उसकी लड़खड़ाती चाल देखकर समझ गई कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है। तुम ठीक तो हो? इस शो के पीछे तुम अपने को बर्बाद किए जा रही हो। ऐसा कुछ नहीं अनुदी, पोर पोर दुख रहा है, चक्कर जैसा लग रहा था। ये क्या तुम बियर पी कर आई हो? अनुदी ने उसका मुंह सूंघते हुए कहा। बहुत मामूली सी, उन लोगों ने बहुत ज़्यादा आग्रह किया, हम लोग बहुत ज़्यादा थक गए थे, बहुत टेंशन है हम लोगों को। ये शो सक्सेसफुल हो जाना चाहिए वरना एजेंसी भी बैठ जाएगी। मैंने तो बहुत मना किया था, मगर तड़ाक तड़ाक से जो चांटे पड़े उसके गाल पर तो स्तब्ध रह गई। उसके मुंह से लंबी आह निकली। वो जहाँ खड़ी थी वहीं की वहीं रह गई, जड़वत। माँ दौड़ कर आई। अनुदी गुस्से से कांपती हुई दांत पीस रही थी। टप टप आंसू टपक रहे थे। उसका चश्मा नाक पर खिसक आया था।
क्या बात है, काहे की आवाज़ आई? कुछ नहीं, सो जाओ जाओ, कहती हूँ, टाइम से घर आ जाया करो, थक गई है। अनुदी इशारा कर रही थी कि उसे रजाई के भीतर छुप जाना चाहिए, अन्यथा दादी या पापा के आने पर तूफान खड़ा हो जाएगा। वृंदा ने रजाई के भीतर मुंह छुपा लिया, मगर उसकी सिसकियां रजाई के ऊपर तक दिखाई दे रही थीं। पूरी देह रुलाई के कारण हिल रही थी। अनुदी ने खाने की थाली टेबल पर रखी और जोर से बोली, परसों शो है, खाना नहीं खाओगी तो चेहरा मुरझा जाएगा। अनुदी जानती हैं उसका उदास मुरझाया चेहरा उसकी मेहनत पर पानी फेर देगा। वृंदा को कितना समझाया था कि ऐसा कोई काम मत करना जिससे उसके रास्ते में कांटे बिछ जाएं और पापा तथा दादी माँ के कहने को हो जाए कि जरा सी आज़ादी मिली तो वो ये सब करने लगी। तुमने वही किया जो नहीं करना चाहिए था। आसपास मंडराने वालों की कमी नहीं है, अनुदी जानती हैं। वृंदा एक बार किसी के साथ जुड़ गई तो उसे उस व्यक्ति से अलग करना असंभव होगा। अगर किसी गलत व्यक्ति के साथ जुड़ गई तो एक खूबसूरत जीवन बुरे सपने में न बदल जाए। बेहद प्यार करती हैं अनुदी वृंदा को। अब तक उसकी सिसकियां आ रही थीं, मन कर रहा था उसको गोदी में उठाकर पुचकार लें, मगर यही वक्त है जब उसकी गलत बातों का विरोध करके उसे सही रास्ता दिखा सकती हैं, वरना शराब, सिगरेट और दोस्तों के चक्कर में पड़कर बर्बाद हो जाएगी। सुबह वो कब उठकर चली गई अनुदी को पता ही नहीं चला। उन्हें बुरा भी लगा। ठीक है, अपने मन की करो। अब हरीश और पवन तुम्हारे ज़्यादा करीब हैं, शुभचिंतक हैं, करो उन पर विश्वास। वो जिन बातों पर रोकती टोकती तथा डांटती हैं, वे लोग निश्चय उन्हीं बातों पर उसे फुसलाते होंगे, ललचाते होंगे। यही लालच उन लोगों ने पकड़ लिया है। नहीं, वृंदा को खोना नहीं है। एक बार खो दिया तो हमेशा के लिए खो जाएगी। दुख तो हम ही लोगों को होगा। अनुदी समझने लगी हैं कि वे लोग अपनी महत्वाकांक्षाएं वृंदा के माध्यम से पूरी करना चाहते हैं। परोक्ष रूप से अब टकराहट अनुदी और उन लोगों के बीच थी। एक दिन क्या, पूरे दस दिनों तक दोनों के बीच बात नहीं हुई। बस शो के दिन कुछ बातें हुई थीं। तुम मेरे साथ पूरे समय रहोगी? रहोगी ना? सॉरी, कहते कहते वृंदा की आंखें छलक आईं। मैं अधर में खड़ी हूँ, मेरी किश्ती साहिल पर नहीं है। अनुदी समझ रही हो ना? तुमने तो इस प्रतिस्पर्धा को ऐसे बना लिया है जैसी इसकी असफलता जीवन के सारे रास्ते बंद कर देगी। सोचो, कितनी लड़कियां ऐसे जीवन का सपना देखती हैं, बाकी लोगों का जीवन क्या जीवन नहीं होता? इसे जीवन मरण का सवाल मत बनाओ, भाग लेना ही है तो खेल भावना का परिचय दो। मेरे जीवन की सीमा रेखा तो यही है अनुदी। आखिर ऐसा मैंने क्या किया है कि आप सबने मुझे शक व धिक्कार की निगाहों से देखा? क्या शराब सिगरेट पीने से आदमी आदमी नहीं रहता? उसकी अच्छाइयाँ, उसका टैलेंट कोई मायने नहीं रखता?
कोई नहीं देखता शक की निगाहों से, लेकिन किसी की बातों में आकर नहीं बहकना है। उस दिन बियर पिलाई थी, कल शराब पिलाएंगे। किसी के व्यक्तित्व या बात को इतना डोमिनेट मत होने दो कि तुम्हारी स्वयं की पहचान खो जाए। तुम्हें अपना कैरियर बनाना है या नहीं? तुम कुछ पाना चाहती हो या नहीं? तो ये तभी संभव है जब तुम आत्मानुशासन का महत्व समझोगी। तन मन स्वस्थ रहना चाहिए। आत्मविश्वास और नशे की चमक में अंतर होता है वृंदा, है ना? जीवन का पथ दलदल में बदल जाए ऐसा काम क्यों करना? अनुदी उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए धीमे धीमे बोल रही थी। पता नहीं इतने भावना प्रधान और खूबसूरत शब्दों की अनुभूति उसे क्यों नहीं होती। कहने और जीने में फ़र्क होता है क्या इसलिए? अनुदी की बातों में उसे सच्चाई क्यों नहीं नजर आती है? जब वो तैयार हो रही थी कि दादी के कमरे से अजीब सी आवाज़ें सुनाई थी। जाकर देखा तो पाया दादी जमीन पर लुढ़की पड़ी हैं। पापा, पापा, वो वहीं से चिल्लाई। दादी को क्या हो गया है? एम्बुलेंस में पापा की गोद में लेटी दादी का चेहरा नीला दिख रहा था, होंठ सिकुड़े हुए। ओ गॉड, आज ही ये होना था। अब उसे अपने पाँवों के नीचे से ज़मीन खिसकती लग रही थी। अब नहीं जा पाऊंगी मैं। बेसाख्ता उसके मुंह से रुलाई फूट पड़ी। अनुदी ने उसके कंधों को थपथपाया। कुछ नहीं होगा, तुम जाओ, मैं बाद में आ जाऊंगी। पापा क्या सोचेंगे? मैं संभाल लूंगी। पलकें सूज जाएंगी, तुम्हारी आंखें छोटी दिखने लगती हैं। पहले दादी के बारे में न्यूज़ मिल जाए, उसने आंसुओं को पूछा। कंधे पर थैला लटकाए घूम रही थी, तड़पती हुई। उन दोनों के फ़ोन पर फ़ोन आ रहे थे, बल्कि उनकी झुंझलाहट बढ़ती जा रही थी। मैं फ़ोन कर लूँगी, कहकर वो चली गई। लेकिन उसका मन दादी में था। दादी का चेहरा, भीतर धसी आंखें, निस्तेज पड़ता चेहरा, दर्द की तड़प, होठों ही होठों में बड़बड़ा रही थी। दादी को हार्ट अटैक आया था, आईसीयू में एडमिट थी। निर्जीव सी पड़ी दादी ने हल्की सी पलकें खोलकर उसकी तरफ देखा। सॉरी दादी। टप टप आंसू टपक पड़े। उनके सिकुड़े हाथों को थामे वो थोड़ी देर बैठी रही। एक पूरी उम्र इन झुर्रियों में सिमट आई थी। एक दिन वो भी बूढ़ी हो जाएगी इसी तरह। पवन और हरीश बाहर बैठे थे। वृंदा को छोड़ना नहीं चाहते थे, पर वृंदा के मन में सहानुभूति भी बनाए रखना चाहते थे। इस समय वो उन दोनों को दादी के सामने नहीं जाने देना चाहती थी। क्या पता उनके हृदय पे क्या असर पड़ेगा। एक जीवन अस्ताचल की ओर था और दूसरा सूर्योदय की ओर। दादी को छोड़कर जाएगी तो परिवार के सब लोग क्या सोचेंगे? वो आज वाला कॉन्टेस्ट दोबारा नहीं मिलेगा। महीनों की मेहनत व पैसा बर्बाद हो जाएगा। वृंदा को लगा जैसे वो नींद में चल रही हो। मम्मी बताती हैं कि वो नौ दस बरस की उम्र तक नींद में चलती थी, कहीं भी चल देती थी उठकर। वे लोग उसके पीछे पीछे चलते थे। पूछने पर कुछ याद नहीं रहता था उसे। जैसे जैसे वो बड़ी होती गई थी, नींद में चलने की आदत छूटती गई थी।
अभी अभी वो गहरी निंद्रा में है। ब्रह्मांड की अनंतता में घूमते उसके सपने, उसने स्वयं को संभाला, पवन उसको समझा रहा था। इंद्रधनुषी रोशनियों के बीच वो खड़ी थी पर्दे के पीछे। तीसरा राउंड चल रहा था। तब घर से लड़का दौड़ा दौड़ा आया। अनुदी को पूछ रहा था, दादी नहीं रही। अनुदी ने खबर सुनकर अपनी रुलाई रोकी, हम लोग पहुंच रहे हैं। वृंदा को खबर देना ठीक ना था, वो अंतिम पाँच में थी। उसने अनुदी को रोते हुए देख लिया तो अपसेट हो जाएगी, उसकी सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा। हम वृंदा को लेकर पहुंच जाएंगे, तुम चाहो तो चली जाओ। नहीं, मैं उसे छोड़कर नहीं जाऊंगी। अंतिम दौर। उसकी धड़कनें देह की संगमरमरी दीवारों को तोड़कर बाहर आ जाना चाहती हैं। कितने प्रश्न, उनके उत्तर, कितने चेहरे, उनकी उद्दीप्त निगाहें और उस शोर के तूफान में उसने सुना, मिस वृंदा है मिस इंटरसिटी। उधर अनुदी ने फिर अपने आंसू पोंछे। हॉस्पिटल से दादी का शव घर ले जाया जा रहा होगा। अंतिम क्षणों में दादी ने अपनी अद्भुती आंखों से उन दोनों को तलाशा होगा। अनु और वृंदा वहां नहीं थी। क्या सोचा होगा दादी ने? उसे याद नहीं कि वो किस तरह मुस्कुरा रही है। अनुदी का रुआसा चेहरा वो एक झलक मात्र देख पाई थी। पवन उसकी कमर में हाथ डालकर उसे पत्रकारों, कैमरामैन तथा फोटोग्राफरों से बचाता हुआ अंदर ला रहा था। उसने वृंदा का हाथ चूमा और अपने आगोश में समेट लिया। लौटते हुए अनुदी खामोश थी, बावजूद गले लगाने के। अनुदी, आप पवन की हरकत से नाराज हैं? वो दिल का बुरा नहीं है, इमोशनल ज़्यादा है, स्वयं को रोक नहीं पाता है। सारी जमा पूंजी लगा दी थी इस शो के लिए। वृंदा अपनी ही रौ में बोले जा रही थी। अब हम लोगों को डिनर के लिए चलना है। डिनर के लिए नहीं चल पाएंगे हम लोग, हम लोगों को जल्द से जल्द घर पहुंचना है। बाहर से आए सारे मेहमान बुरा मान जाएंगे। हमें जल्द घर पहुंचना है, अनुदी अपने आंसुओं को पीते हुए बोली। एक दिन लेट हो जाएंगे तो कौन सा कहर ढा जाएगा? कहर ही ढा जाएगा वृंदा, दादी एडमिट थी, याद है? वे शाम को ही हमें छोड़कर चली गई थी। मैं तो कहकर अनुदी फपक कर रो पड़ी। कितना याद किया होगा उन्होंने हम दोनों को, क्या सोचती होंगी। वृंदा एकदम सकते में आ गई, पूरी देह में जैसे करंट लग गया हो। अनुदी, पवन को पता है? हाँ। जब वे दोनों घर पहुंची तो दादी का शव जमीन पर रखा हुआ था, दीपक जल रहा था, चारों तरफ आटे से रेखा खींच दी गई थी, अगरबत्ती जल रही थी। माँ पापा दोनों बैठे थे, उन्होंने निगाह उठाकर देखा तक नहीं। चुपचाप वो दादी के सरहाने जाकर बैठ गई। रास्ते में मेकअप पोंछ लिया था, पर लिपस्टिक का रंग तथा आंखों में लगी आर्टिफिशियल आईलिश अभी तक लगी हुई थी।
सॉरी पापा, अनुदी ने पापा के कंधों को पकड़कर कहा। कम से कम तुम तो बेटा। उसने पापा के डूबते स्वर को सुना। तो क्या मेरे आने की उम्मीद नहीं कर रहे थे पापा? मैं शोक कर रही थी तो क्या मैं दादी को प्यार नहीं करती थी? हमारे कामों से, हमारे पहनावे से, उसके परिणामों से किसी भी व्यक्ति के प्रति प्रेम और आत्मीयता को क्यों देखा जाता है? विरोध करती थी दादी, मैं भी बात नहीं मानती थी। पापा जानबूझकर ऐसा नहीं किया, जैसे ही खबर लगी हम लोग अनुदी सफाई दे रही थी। इस रात उसे अपनी कामयाबी पर बेहद खुश होना चाहिए था, मगर मातम छा गया था बाहर से लेकर भीतर तक। जाकर मुंह धो लो, माँ ने धीमी आवाज़ में कहा। उसने शीशे के सामने जाकर चेहरा साफ किया, पर उसे ये क्या, वहाँ दादी का नीला चेहरा दिखाई दे रहा था। उसने शीशे को रगड़कर साफ किया, उस पर तरह तरह के दाग धब्बे लगे थे, लेकिन जैसे जैसे वो पोंछती जा रही थी शीशे का रंग फीका पड़ता जा रहा था। बिस्तर पर औंधी पड़ती तो सब कुछ घूमता हुआ दिखाई दिया। स्टेज, रोशनी, भीड़, हंसी, तालियां। सुनसान रोड पर उन दोनों की खामोशी, घर में दादी का शव, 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 शव। उसने ठंडे पानी के छींटे मारे चेहरे पर। सिर पर पता नहीं कितनी देर तक ठंडे पानी की धार बहाती रही। गर्म पानी सिर से होकर बह रहा था। जब वो नीचे पहुंची तो सुबह के चार बज रहे थे। सघन नीरवता छाई थी। थके रोए और व्यथित मम्मी पापा अर्ध निद्रा में जमीन पर पड़े थे और बीच में दादी चिर निद्रा में लीन पड़ी थी। मृत्यु के बाद का जीवन अपनी गति से प्रारंभ हो चुका था। सभी की सहजता लौट रही थी। सभी लोग जीवन की मुख्य धारा से जुड़ अपने जीवन कर्म में वापस लौटना चाह रहे थे। समय गुजरता जा रहा था और मिस इंडिया कॉन्टेस्ट के कुछ ही महीने शेष बचे थे। कॉलेज छूट गया था वृंदा का, उपस्थिति कम थी, इसलिए प्राइवेट परीक्षा देने का विचार बना लिया था। पवन तथा हरीश का कहना था कि उसे दिल्ली में रहकर कोई डिप्लोमा करते हुए अपनी तैयारी करनी चाहिए। मॉडलिंग का पैसा आएगा तो खर्च चल जाएगा। रहोगी कहाँ दिल्ली में? वर्किंग हॉस्टल में या पेइंग गेस्ट बनकर? पवन के कई दोस्त हैं वहाँ, वो कोई ना कोई व्यवस्था करवा ही देगा। लेकिन क्या गारंटी है कि जाते ही एड या मॉडलिंग का काम मिल जाएगा? अनुदी ने सवाल किया। कोई पार्ट टाइम जॉब कर लूँगी। पहचान होने के बाद काम मिलने में आसानी होती है। महानगरीय जीवन देखने समझने को मिलेगा। अनुदी, एक बार तो इस कॉन्टेस्ट में भाग लेना ही है। इसमें फर्स्ट तीन में आ गई तब भी कई आयाम खुल जाते हैं काम पाने के। एक ऐसी जगह जहां हमारा कोई अपना नहीं है, परिवार की असहमत से तुम जाओगी? यही एक मौका है अनुदी। अभी दादी को गुजरे दो माह भी नहीं हुए हैं। अनुदी, मैं भी समझती हूँ, क्या वो मेरी दादी नहीं थी? मुझे दुख नहीं है, लेकिन उनकी मृत्यु से मेरे जीवन की गति रुक जानी चाहिए। काम भले ही रुक जाए मगर लाइफ तो चलती रहती है, नदी की तरह बहता है जीवन। पापा से पूछ लो। फिर वही गतिरोध।
मैं यहाँ करूँगी भी क्या? मेरे कैरियर के लिए क्या रह गया है यहाँ? पहले तो दादी मना करती थी तो सबको बहाना मिल जाता था, लेकिन अब घुट घुट कर जीने से अच्छा है अपने को छोड़ देना। जब ईश्वर ने बुद्धि, सुंदरता और सफलताएं दी हैं तो क्यों ना इसका उपयोग किया जाए। कुछ दिनों बाद यही शरीर अपनी लावण्यता खो देगा, तब दादी की खूबसूरती का अवसान देखा। एक ज़माने में दादी की खूबसूरती के चर्चे हुआ करते थे, उन्हें देखने के लिए लोग कोने पर खड़े हो जाते थे, लेकिन बुढ़ापे में उफ। मैं एकदम प्रैक्टिकल हूँ अनुदी। अभी तुमने क्या देखा है जो ऐसी बातें करने लगी हो? हमने कुछ नहीं देखा, ये सच है, पर जब तक बाहर नहीं निकलेंगे तब तक क्या जानेंगे? इन दीवारों के बाहर का संसार देखना चाहिए। सोचकर तरस कर रह जाने से कुछ नहीं मिलेगा। सच बताऊं, ज़्यादातर लड़कियां सिर्फ भय और दबाव के कारण कुछ नहीं कर पाती हैं। मुझे तो हंसी आती है कि समाज के नाम पर पूरी तरह से कुचले हुए प्राणी होने का रोना रोते रहते हैं। असल चीज़ है सपने और उन्हें पाने का हौसला, चाहे किसी भी स्थिति में हो। अनुदी समझ गई वृंदा की उड़ान अब रुकने वाली नहीं, ठहरेगी तो घुट जाएगी। आकाश की ऊंचाइयों को छूने का फन वो सीखती जा रही है। स्टेशन पर जब वो पहुंची तो हाथ में एयरबैग, पानी की बोतल और आंखों में उत्साह तथा चमक थी। मम्मी की आंखों से बहते आंसुओं को देखकर वो मुस्कुरा रही थी, उन्हें हंसा रही थी, समझा रही थी। अनुदी ने होंठ दबा कर रखे थे, रुलाई रोकने के लिए वो ऐसा ही करती हैं। स्टेशन पर खड़ी इस लड़की को यात्री उत्सुकता से देख रहे थे। टीवी पर मुस्कुराता चेहरा, पेपरों में छपा चेहरा उनके सामने था। लोगों की निगाहों ने उसे रोमांचित कर दिया। उसे लगा सचमुच वो विशिष्ट है। विदा होते वक्त आंखों में भय था, संदेह भी था, पर उससे भी ज़्यादा खुशी थी। हाथ हिलाते वक्त हृदय की धड़कन थोड़ी सी बढ़ी, आंखें भी छलछलाईं, पर जीवन एक नई दिशा की ओर भाग रहा था। पहला पत्र। महानगर से पहुंचने की खबर तो फ़ोन पर दे ही दी थी, पर आपने पत्र लिखने को कहा था तो सो लिख रही हूँ। स्टेशन छोड़ते वक्त हृदय को धक्का लगा। तेज होती ट्रेन की स्पीड के साथ ही मेरे हृदय की धड़कनें भी बढ़ती जा रही थीं। आप सबको पहली बार छोड़ते हुए पहचान विहीन दुनिया में जा रही हूँ। रात में भी सोते जागते लगता रहा कि किसी सुरंग के भीतर से गुजर रही हूँ और धरती धंसती जा रही है। अंतहीन अंधकार था, स्पंदनहीन घड़ी थी। सारी पृथ्वी या मेरे भीतर उसे महसूस करने का बोध खत्म हो गया था। अनुदी, आपका चेहरा क्यों नहीं हटता है मेरी आंखों के सामने से? दादी का इस तरह चले जाना और पापा का स्टेशन न आना रह रहकर अखरता रहा। मन ने कहा लौट चलूं, जहाँ जा रही हूँ वहाँ कौन है मेरा अपना, क्यों जा रही हूँ मैं? लेकिन ये ख्याल क्षण भर के लिए आया। लगा कि एक व्यक्ति अपनी योग्यता की पूंजी और दैहिक संरचना से कितना कुछ पा सकता है।
आज जो सफल है वही महान है। उनका अतीत देखो तो क्या थे वे, लेकिन बने महान, किया संघर्ष। आज सफलता पाने के लिए, अपनी ज़रूरतों को पूर्ण करने के लिए यदि थोड़े से कष्ट एवं अकेलापन उठाना भी पड़ता है तो क्या हुआ। पवन आ गया था, उसने पहले से इंतजाम कर दिया था। मेरी पसंद की जगह बहुत जल्द मनपसंद काम मिल जाएगा। यहीं से मेरे जीवन की एक नई पारी शुरू होगी। कोई ना कोई पढ़ाई तो करनी ही थी, एक डिग्री भर चाहिए, वो मैं ले लूँगी। मैं तुम्हारी बातों का पूरा पूरा ध्यान रखूँगी। सफलता मेरा पर्याय बने, मेरे सपनों को मूर्त रूप मिले। अनुदी, अपने भगवान से मेरे लिए प्रार्थना करना। दूसरा पत्र। अनुदी, इतना बड़ा शहर, भीड़, गाड़ियाँ, धुआं, मैं तो चकित रह गई थी। जिस छोटे से घर को हम शानदार और सुंदर मानते हैं, जिसे हम स्वतंत्रता कहते हैं, जिन छोटी छोटी बातों में हम उलझे रहते हैं, उनका उतना ही तनाव झेलते रहते हैं, उनका यहाँ कोई महत्व ही नहीं है। छोटे छोटे मूल्य और उनसे जुड़ी नैतिकता की बातों से कुचलते हुए दबाव। यहाँ के एक फाइव स्टार होटल में अप्रेंटिस के रूप में काम मिल गया है। मॉडलिंग के लिए प्रयास जारी है। यहाँ की लड़कियाँ कितनी बोल्ड हैं, आत्मविश्वास से भरी, निर्भीक। निस्संदेह मैं उनके सामने कितनी दब्बू नजर आती हूँ। तितली सी जरा छू दो तो फुर्र से उड़ जाती है। पवन का मानना है कि मेरी जैसी संपूर्ण खूबसूरती यहाँ है कितनों के पास। अनुदी, आपको क्या लगता है कि वो सच बोल रहा है? उसने टीवी प्रोड्यूसरों से भी मिलवाया है। बहुत मेहनत कर रहा है वो मेरे लिए। यहाँ पैसों की कोई सीमा नहीं है, खर्चे बहुत ज़्यादा हैं। अनुदी, पापा की छोटी सी सैलरी से पूरे घर का खर्च चलता है। उतना पैसा तो यहाँ एक दिन दी जाने वाली पार्टी में खर्च हो जाता है। सच अनुदी, यहाँ का जीवन निराला है। मिस इंडिया कॉन्टेस्ट की तैयारी चल रही है, देखिए क्या होता है। तीसरा पत्र। अनुदी, बहुत ज़्यादा व्यस्त हो गई हूँ। मेरे बारे में कहा जा रहा है कि मैं मिस इंडिया की सबसे प्रबल दावेदार हूँ और आने वाला समय मेरे लिए बहुत शानदार होगा। यहाँ एक एक बारीकियाँ सिखाई जाती हैं। खाना पीना, चाल ढाल, बात करने की स्टाइल, आँखों का भाव, विलास, पोर पोर से टपकती नज़ाकत, पीली त्वचा को चमकाने के तरीके। ब्यूटी पार्लर एक नए रूप में खड़ा कर देता है, जैसे ब्यूटी पार्लर ना हो, मशीन हो रूप रंग बदलने की। पवन हर जगह साए की तरह साथ लगा रहता है। वहाँ जिन बातों के लिए मुझे प्रताड़ित किया जाता था, उसके साथ क्यों जा रही हूँ, क्यों बैठी हूँ, यहाँ ये बेहद मामूली बातें हैं। मैं फ़िलहाल एक ऐड में काम कर रही हूँ, कुरियर से कुछ खास चीज़ें भेज रही हूँ। अगले पत्र में कोई विशेष खबर दूंगी। चौथा पत्र।
अनुदी, हफ्तों बाद पत्र लिख रही हूँ, आप नाराज़ हो? फ़ोन पर बात करने से लगा कि सब लोग मेरी तरफ से लापरवाह एवं निराश हो चुके हैं। यहाँ हर मिनट की कीमत होती है। समय को अपने हाथों से पकड़ कर रखना, मॉडलिंग, मंडी हाउस के चक्कर तथा अन्य स्थानों पर आना जाना, ये तनाव अलग रहते हैं। ईश्वर से दुआ करो कि मैं सफल हो जाऊँ। आप ये ख्याल निकाल दो कि मैं पवन के साथ रह रही हूँ। आपको इन बातों से अपना मन मलिन नहीं करना चाहिए। ये सब झूठी बातें होती हैं। मैं सफाई नहीं दे रही हूँ। हाँ, मैंने वो ऐड किया तो क्या हुआ? कौन पहचानता है मुझे? तब मेरे पास सोचने का वक्त नहीं था और पैसों की भी ज़रूरत थी। पवन को नाराज़ नहीं कर सकती थी मैं। हरीश के नखरे मैं उठा नहीं सकती। वो अधिकार जताता था। उन दोनों के बीच की तकरार मुझे झेलनी पड़ती है। मैं दोनों के बीच खड़ी हूँ। किसी एक को तो मुझे चुनना ही है। मैंने पवन को चुन लिया। स्वार्थी हरीश वहाँ जाकर ये सब बातें फैला रहा होगा। अनुदी, मैं सच कह रही हूँ, आधी बातें उनमें झूठी हैं। अब तो एक एक दिन मुश्किल से कट रहा है। लगता है समय कम है और काम ज़्यादा। पांचवा पत्र। अनुदी, आप टीवी में देख रही होंगी, मेरे सपनों का रेशा रेशा बिखर गया, मेरी आकांक्षाओं ने दम तोड़ दिया, आसमान में उड़ती चिड़िया को बहलिए का तीर लग गया। घाव, असहनीय पीड़ा, खून का बहाव और उसके बाद धीरे धीरे सड़ती उसकी लाश जो गिद्धों द्वारा खा ली जाएगी। हाँ अनुदी, यही सब अनुभव किया है मैंने। क्यों इंसान दूसरों पर निर्भर हो जाता है और उसे क्या हक है कि वो उसे अपने लिए इस्तेमाल करे? मैं हर मुकाबले में आगे थी, पर स्टेज पर आते ही पहले ही राउंड में बाहर हो गई। अनुदी, मैंने तो बेहिसाब मेहनत की थी। सवाल जवाब, डांस, स्विमिंग, कहाँ चूक हो गई मुझसे? काश आप होती तो देख पाती कि मैं कहाँ गलती कर रही हूँ। मैं अधिक दिनों तक इस तनाव को झेल नहीं पाऊंगी, पागल हो जाऊंगी। आप मेरी लाइफ स्टाइल देखकर रात भर सो नहीं पाई थी, तो सोचिए इतनी बड़ी अप्रत्याशित असफलता को मैं कैसे झेल सकती हूँ। रोती रही थी अकेली, बेजान परछाइयों के साथ। आप विश्वास करो, मैं शराब सिगरेट छोड़ दूंगी। यहाँ लाखों इसी तरह रहते हैं, लिव टुगेदर। ये बातें यहाँ ना घृणा पैदा करती हैं ना घिन। मैं मानती हूँ आप सबको ये सब एक्सेप्ट करने में मानसिक यातना से गुजरना पड़ा होगा। पवन मेरे साथ सच्ची दोस्ती निभाएगा। पैसों की मेरे पास कमी नहीं है, खर्च करते समय गिनना नहीं पड़ता है। जिंदगी बिना कीमत चुकाए कुछ नहीं देती है। आजकल मैं मानसिक शांति के लिए ध्यान लगाने की कोशिश करती हूँ, मगर ध्यान लगता ही नहीं। चित्त अस्थिर और अशांत है। छठा पत्र। अनुदी, पता चला कि आपने कई फ़ोन लगाए थे पड़ोसी के घर। मैं बाहर गई थी पवन के साथ, अचानक जाना हुआ था। जाते वक्त तो सब ठीक ठाक था, मगर लौटते वक्त उससे मेरा झगड़ा हो गया था। जिस पार्टी में लेकर वो मुझे गया था, वहाँ के लोगों का व्यवहार मुझे अच्छा नहीं लगा था। वैसे भी मैं कुछ दिनों से देख रही थी कि वो मुझसे उखड़ा उखड़ा रहता है। उस कॉन्टेस्ट से अलग होते ही वो मेरी तरफ से निराश हो गया था।
इन दोनों को ज़्यादा ही शराब पी रहा था। जजों को गालियाँ देता, मुझमें कमियाँ निकालता। नशे की हालत में उसके मुंह से निकल ही गया कि उसने मेरे ऊपर कितने एहसान किए हैं, जो हज़ारों रुपए खर्च हो गए हैं उसकी भरपाई मुझे ही करनी पड़ेगी। उसे इस बात में कोई बुराई नज़र नहीं आती कि अंग्रेजी की पोर्नोग्राफिक मैगज़ीन में कुछ तस्वीरें दे दी जाएं या बड़े लोगों से संपर्क बनाए जाएं। मैं उसका पैसा लौटाना चाहती थी। मैं उसका आधिपत्य सहन नहीं कर सकती थी। मैं उसकी खरीदी गई गुलाम तो नहीं हूँ कि वो कहीं भी मुझे दांव पर लगा दे। सदी चाहे कोई भी हो, पुरुष अपनी मानसिकता से कभी नहीं बदला है। वो उसे हमेशा से वस्तु ही समझता है, फिर चाहे उस चरित्र के नाम पर या देवी बनाकर या सौंदर्य के बाजार में नग्न खड़ा करके उसे लूटता ही है। अंत में सारे पवन हरीश ही बन जाते हैं, कुछ जल्दी कुछ देर से। अनुदी, देह की भी एक सीमा होती है, कितनी बार कितनी तरह से उसका इस्तेमाल किया जाए। दादी के शब्द बार बार छांट करते हैं और ना चाहते हुए भी आत्मग्लानि का भाव गहरे तक भेदता है। बाद में वो दो चार दिन का गैप देकर आने लगा। मैं उसके ना आने पर परेशान हो जाती, जगह जगह फ़ोन लगाती। एक बार तो वो पाँच दिन बाद आया, लेकिन इस बार वो अकेला नहीं था, एक लड़की उसके साथ थी। मैं समझ गई वो उसको आगे लाना चाहता है, उसे लेकर मुंबई जा रहा है। वो भी अकेली थी, बहुत बड़ी त्रासदी का शिकार। पूरा परिवार आतंकवादियों के द्वारा मारा जा चुका था। यहाँ किसी रिफ्यूजी कैंप में रह रही थी। मैंने पवन से पूछा, मैं क्या करूं? बीच में सारी चीज़ें छोड़कर कहाँ जाऊं? जानती हो अनुदी, उसने क्या जवाब दिया? अब तुम मेरे लिए किस काम की, यहाँ तक पहुँचा दिया यही क्या कम है, अब अपना रास्ता खुद तलाशो। हाँ अनुदी, रेस कोर्स में हारी हुई घोड़ी को कौन पूछता है? कई बार लगा कि जिंदगी रेस कोर्स की हार जीत होकर रह गई है और महत्वाकांक्षी व्यक्ति उस पर दौड़ने वाला जानवर मात्र। वो लड़की पवन के लिए वो सब करेगी जो मैं नहीं कर पाई। क्या है तुम में इतनी सी प्रतिभा? ये तुम्हारे कस्बे छाप शहरों के लिए ही काफ़ी होगी। जितना बड़ा शहर उतना बड़ा कैनवास। फैलाते जाओ स्वयं को उस कैनवास पर। तुम अपनी कस्बाई मानसिकता तथा कथित जड़ संस्कारों से कभी नहीं ऊपर पाओगी। वो कहकर चला गया था। मैं ठगी सी देखती रह गई थी, अवसन्न। मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा गया था। अवसाद तथा पराजय के बोझ में डूबी मैं दस बारह दिन तक कमरे में पड़ी रही, पीती रही, उल्टियाँ करती रही। मौत की काली छाया मेरे पास पास मंडरा रही थी। सिगरेट के ढेर, मच्छर, बदबू, उबलता हुआ मेरा खून। जब मैं डॉक्टर को दिखाने गई तो पता चला कि मैं प्रेग्नेंट हूँ। माँ, बच्चा, बच्चा। मैं दीवार से सिर पीट रही थी। अब क्या होगा? ये मैंने क्या किया? जीवन को मारना पाप है, हत्या है, जघन्य अपराध। मैंने सोचा पवन, वो खबर सुनकर हो सकता है वापस आ जाए, इसीलिए उसको खोजती हुई मैं मुंबई गई थी, लेकिन वहाँ उसने जो बातें सुनाई उनको सुनकर मैं जीवित हूँ, बस यही काफ़ी है। लौट कर मैंने अपनी भावनाओं को काबू में किया और बच्चे को अबॉर्ट करवा लिया। पवन की बात कानों में शीशे सी पिघलती रही कि मेरे पास इन बातों के लिए वक्त नहीं होता है। मैं तो शादी के बाद भी बच्चा पैदा करने के बारे में दस बार सोचूंगा, पर यह तुम्हारी प्रॉब्लम है। मिडिल क्लास मेंटलिटी की लड़कियां मातृत्व, प्रेम, स्थायित्व आदि आदि भावनाओं में बहक जाती हैं और साथी को भी फंसाने की कोशिश करती हैं। खुद का ठिकाना नहीं, बच्चा और पैदा कर लो। उस समय होश नहीं था। इस उम्र में सेक्स एंजॉय करने के लिए होता है या बच्चा पैदा करने के लिए? अब आंसू बहाओ या माँ बनो या अबॉर्ट करवाओ, मेरे पास इस बारे में बात करने के लिए फिर कभी मत आना। अब मैं पवन के लिए उपयोगी नहीं हूँ। अनुदी, कोमलता, लगाव या भावनाओं का कोई मूल्य नहीं होता। फिर हम किसकी कद्र करें और किसके लिए करें, किसके प्रति करें? बस भागते रहो सजीव चीज़ों को छोड़कर निर्जीव की ओर। यही सत्य है। किस ओर मेरा रास्ता था और कहाँ मैं आ गई? मैं सोचती हूँ क्यों मैंने उस पर भरोसा किया। स्वयं पर शर्म आती है। मेरे साथ जो लड़की रहती है वो रात दिन लगी रहती है और मैं अतीत को चिपकाए आंसू बहाती रहती हूँ। आप आ सकोगी प्लीज़ अनुदी, एक बार आ जाओ। मुझे आपके, सिर्फ आपके सहारे की ज़रूरत है। मैं मर जाऊंगी। मेरा मन, मेरी देह वो सब सहन करने के लिए तैयार नहीं है। मैं तो अपनी बुद्धि से, अपने सौंदर्य से सब कुछ पा लेना चाहती, मगर अब मेरे सामने मेरा जीवन है, कैरियर है, पर एकदम सूना सूना। बैरंग लौट कर आने पर मेरे लिए क्या बचा है? मैं इन सारी घटनाओं के प्रभाव से उबर जाना चाहती हूँ। अनुदी, स्त्री पुरुष के खेल से पैदा हुआ तनाव, पाप पुण्य, नैतिकता तथा अनैतिकता के करतब दिखाकर परिणाम तय कर लेना, मैं इन द्वंद्वों से मुक्त हो जाना चाहती हूँ। अनुदी, आप सच कहती थी कि शरीर से परे भी कुछ होता है। मन, आत्मा, हृदय, भावनाएं। मन और आत्मा यूं तो विराट हैं, बंधनहीन हैं, पर कैद तो देह में होती है और देह खेलती है। देह को ही लोग छूते हैं, पाने के लिए तरसते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, सजाने संवारने और उस पर इतराने में अपना जीवन धन्य मानते हैं। लेकिन नाशवान चीज़ें कभी एक रूप और एक रंग नहीं रहती। आप दुखी मत होना, चिंता मत करना। सच्चा प्यार और स्पर्श अपनों से ही मिलता है, इसलिए आप आने की कोशिश करना। कोई तत्व है जो स्पंदित करता है। अनुदी, मुझे कई बार लगता है कि स्वयं को खो देने की आशंका मात्र से व्यथित होकर मैं यहाँ की चकाचौंध से मुक्त होने के लिए जो आत्मसंघर्ष कर रही हूँ वो मुझे असुरक्षित बना रहा है। सोते सोते लगता है मानो ऑक्टोपस ने जकड़ लिया हो। इसी ऑक्टोपस से मुक्त होने में कितनी और घायल होंगी नहीं मालूम।
लेकिन पवन मुझे जिस बाजार में ले जाना चाहता था, मुझे मथ कर मक्खन निकाल कर छाछ की तरह फेंक देना चाहता था, उसका विरोध मैंने किया, ये जानते हुए भी कि मेरे लिए सफलता के रास्ते बंद हो जाएंगे। अनुदी, अब मैं स्वयं को स्वयं से निकाल कर संघर्ष करना चाहती हूँ। आपके आने पर मेरी एक नई सुबह की शुरुआत होगी। मैं हारना नहीं चाहती हूँ। यकीन मानो अनुदी, ये स्टेज पर बोले जाने वाले झूठे वायदे या विचार नहीं हैं। मेरी अंतरात्मा की वेदना है, सच्चाई है। अनुदी, मैं आपकी प्रतीक्षा कर रही हूँ। प्लीज़ जल्द से जल्द आ जाओ। पत्र फाड़ देना। मम्मी पापा को ये सब बातें पता चलेंगी तो वे पता नहीं मुझसे संबंध बनाकर रखेंगे भी या नहीं, मेरे बारे में क्या-क्या नहीं सोचेंगे। इसलिए भी मैं उन्हें व्यथित नहीं करना चाहती हूँ। अभी आप सुन रहे थे उर्मिला शिरीष जी की लिखी हुई एक लंबी लेकिन वास्तविकता के धरातल पर लिखी गई एक कहानी, उसका अपना रास्ता। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको मेरी प्रस्तुति और कहानी दोनों ही अच्छी लगी हों तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो, मंगलमय हो।